Hi everyone, नमस्कार। इस वीडियो को देखने वाले सभी स्टूडेंट्स, सभी एस्पिरेंट्स का मैं Being Official YouTube channel पर स्वागत करता हूं। हाजिर हूं आप सबके बीच में एक और वीडियो लेके, जिसमें हम लोग करने वाले हैं 26 मई 2022 की तीनों शिफ्ट, यानी कि Shift 1, Shift 2, Shift 3 में जो मैथ्स के 25 25 25 टोटल मिला के 75 क्वेश्चन जो आप लोगों से पूछे गए हैं CHSL 2021 के एग्जाम में, वो सभी क्वेश्चन हम लोग यहाँ पर सॉल्व करने वाले हैं। डेली 75 प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के प्रैक्टिस सेशन में आपके लिए लेकर आ रहा हूँ, ताकि SSC जो भी एग्जाम कंडक्ट करता है उन सभी एग्जाम्स की प्रिपरेशन आपकी बहुत अच्छे से हो जाए। Based on latest TCS pattern सारे क्वेश्चन मैं आपको सॉल्व करा रहा हूँ, सॉल्यूशन दूंगा प्रॉपर एनालिसिस के साथ। इंग्लिश और हिंदी दोनों में हमारी स्टेटमेंट रहने वाली है। मैं प्रतीक सेठी पहले ही अटेम्प्ट में यानी कि CGL 2019 में मैं एक्साइज इंस्पेक्टर सेलेक्ट हुआ हूँ और मेरा ऑल इंडिया रैंक था 1115। और CGL 2019 में ही मेरा मैथ्स में स्कोर था प्री में 50 आउट ऑफ 50 और मेंस में मेरा 197.5 आउट ऑफ 200 स्कोर था। और इससे पहले मैं आपको CHSL 2021 के मैथ्स के क्वेश्चन की दो वीडियोस प्रोवाइड कर चुका हूं, जिसमें हम 24 मई की तीनों शिफ्ट के क्वेश्चन और 25 मई की तीनों शिफ्ट के क्वेश्चंस कर चुके हैं। तो अभी तक मैं आपको 150 क्वेश्चन सॉल्व करा चुका हूं। इस पूरी सीरीज में आपको 1050 क्वेश्चन जो है वो मैं आपको सॉल्व कराने वाला हूं। आज तीसरी वीडियो मैं आपके लिए लेकर आया हूं। इसके बाद आपकी टोटल मिला के 11 वीडियोज बचती हैं, वो धीरे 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 करके हम इस सितंबर मंथ में ख़त्म कर देंगे, ठीक है। और इस सीरीज़ का भी निपटारा हो जाएगा, ठीक है, साथ साथ। और एक इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन गाइज कि अभी मेरा ज्वाइनिंग प्रोसेस चल रहा है, ठीक है। तो पिछले 10 दिन से मैं वीडियो नहीं रिकॉर्ड कर पाया क्योंकि मेरा अटेस्टेशन फॉर्म आया था और उसके बाद फिर मुझे मेडिकल कराना था, फिजिकल था, मेरा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन था। तो इन सभी प्रोसेसेस के चक्कर में तो मैं 10 दिन क्लास नहीं ले पाना। तो थोड़ा सा धीरज रखिएगा गाइज और थोड़ा सा वेट करना। आपका ये वेट ज़रूर आपको फ्रूटफुल रिजल्ट देगा इस चैनल पे अगर आप बने रहते हो, क्योंकि मैं आपको बहुत अच्छा अच्छा कंटेंट प्रोवाइड करने वाला हूँ इस चैनल पर। और अभी ज्वाइनिंग प्रोसेस होगा तो शिफ्टिंग भी करनी है, तो वहाँ पे जाके ज्वाइन भी करना है, और फिर ज्वाइनिंग के बाद जो एलोकेशन आएगा जहाँ पे हमें जाना है, तो प्रॉपरली वो सारी चीज़ों में थोड़ा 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 टाइम कंज्यूम होने वाला। तो धीरे धीरे मैं आपके लिए वीडियोस भी बनाता रहूँगा साथ साथ, पर थोड़ा सा मौका देना आप लोग मुझे भी, मेरी भी प्रॉब्लम समझना। तो ये 1-2 महीने अगले हेक्टिक जाने वाले हैं, शायद ट्रेनिंग भी ना करनी पड़ जाए मुझे, तो उसकी वजह से भी थोड़ा सा रहेगा, तो थोड़ा ध्यान रखना इस चीज़ का भी आप लोग, ठीक है। तो ये हमारे लिंक है, आप लोग ज्वाइन कर लें। टेलीग्राम चैनल आप लोग ज्वाइन कर लेना, ताकि जो भी यहाँ पे मैं पढ़ाता हूँ उसके नोट्स का PDF plus SSC की वेबसाइट पे जो भी इन्फॉर्मेशन हमें टाइम टू टाइम मिलती रहती है सारी टेलीग्राम पे और फेसबुक पे हम लोग पोस्ट करते हैं। यूट्यूब चैनल आप लोग सब्सक्राइब कर देना, ताकि यहाँ पे मैं आपको फ्री मैथमेटिक्स कोर्स करा रहा हूँ, जिसमें अरिथमेटिक और एडवांस दोनों मैथमेटिक्स के कोर्स कराऊंगा।
साथ में मैं आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के सेट्स भी यहाँ पर कराता हूँ, जिसमें मैं 2019 और 2020 में तो मैंने CPO, CHSL, CGL के क्वेश्चंस कराए थे, पर 2021 से SSC जो भी एग्जाम कंडक्ट करता है, जैसे CGL, CPO, CHSL, MTS, stenographer, constable, GD, Delhi police constable, selection post, इन सभी एग्जाम्स के क्वेश्चन मैं आपको अपने चैनल पर प्रोवाइड करूंगा। मैथ्स के सारे क्वेश्चन आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे। कोई इंक्वायरी हो आप ईमेल आईडी और व्हाट्सएप नंबर पर भी पूछ सकते हैं। और ये कंटेंट मैं अभी तक आपको करा चुका हूँ। ये नंबर ऑफ चैप्टर है, time and work, pipe and system, work and wages, ratio proportion, age भी इसी में इंक्लूड है प्लेलिस्ट में, mixture and alligation, time speed and distance, boat and stream, percentage. तो ये सभी चैप्टर की प्लेलिस्ट का लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल हो जाएगा। और ये प्रीवियस ईयर सेट में आपको कुछ करा चुका हूँ। 2020 और 2019 में तो CPO, CHSL, CGL के कराए हैं, और इससे पहले मैं आपको CGL 2021 के भी मैथ्स के क्वेश्चन प्रोवाइड कर चुका हूँ। तो एक बार आप लोग चैनल पर ज़रूर गो थ्रू होना, जो भी एक सीरियस एस्पिरेंट आपको बहुत मजा आने वाला है इस चैनल पर। सिर्फ प्रैक्टिस क्वेश्चन प्रैक्टिस क्वेश्चन आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। तो प्लीज़ जो भी एक सीरियस एस्पिरेंट है एक बार चैनल पर जाके ज़रूर गो थ्रू होना, ठीक है। आपको कंटेंट डेफिनेटली पसंद आने वाला है। तो अगर पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, ताकि जो भी वीडियो मैं आपके लिए लेकर आऊँ वो आपसे कभी मिस ना हो। वीडियो को एंड तक जरूर देखना, वीडियो को लाइक कर देना अगर आपको अच्छी लगे तो। क्वेश्चन में बोला है the speed of a boat is 12 kilometre per hour in still water, it goes 18 kilometre downstream and comes back. अब आपने देखा क्वेश्चन में आपको बोला है क्या कि it goes 18 kilometre downstream, मतलब पहले वो डाउनस्ट्रीम गई और कम्स बैक, कम्स बैक मतलब 18 किलोमीटर डाउनस्ट्रीम गई और 18 किलोमीटर वो अपस्ट्रीम आई। उसको टोटल टाइम लगा कितना, 6:6/7 आवर्स। आपको स्पीड ऑफ the stream बतानी है। देखो सबसे पहली बात तो आपको एक चीज़ पता होती है, क्या आपको पता होता है कि स्पीड जो होती है डाउनस्ट्रीम की, उसमें हम speed of boat in still water plus speed of stream add करते हैं, मतलब speed of boat in still water plus speed of stream, और स्पीड ऑफ अपस्ट्रीम जो होती है वो क्या होती है कि हम speed of boat in still water में से घटा देते हैं क्या, स्पीड ऑफ स्ट्रीम। तो ये डाउनस्ट्रीम की स्पीड होती है, ये अपस्ट्रीम की स्पीड होती है। आपने देखा टोटल टाइम जो है वो उसको कितना लग रहा है, 6:6/7। तो आपने देखा कि डाउनस्ट्रीम जाने में और अपस्ट्रीम जाने में उसको जो टोटल टाइम लगा वो कितना लगा, टी। तो आपने देखा डाउनस्ट्रीम जाने में आपने मान लिया कि TD time लगा और अपस्ट्रीम आने में उसको TU time लगा। टोटल मिला के जो उसको टाइम लग रहा है वो कितना लग रहा है, टी। उसकी वैल्यू आपको गिवन है कितनी, 6:6/7 आवर्स, ठीक है। तो आपको पता है टाइम का फॉर्मूला क्या होता है, आपको पता है टाइम का फॉर्मूला जो होता है डिस्टेंस अपॉन स्पीड होता है। तो डिस्टेंस कितना गए वो डाउनस्ट्रीम, आपने देखा डिस्टेंस जो है वो 18 किलोमीटर गया, ठीक है। और डिवाइड करेंगे किससे, स्पीड ऑफ डाउनस्ट्रीम से, क्योंकि टाइम ऑफ डाउनस्ट्रीम अगर आप निकाल रहे हो तो distance by speed of downstream आप लिखोगे, और टाइम ऑफ अपस्ट्रीम अगर आप निकाल रहे हो डिस्टेंस जो है सेम है, मतलब जितना वो गया था 18 किलोमीटर उतना ही वापस आया। डिवाइड करो स्पीड ऑफ अपस्ट्रीम से, तो टोटल टाइम की वैल्यू आपको कितनी गिवन है, 6:6/7, ठीक है। तो आपने देखा कि स्पीड ऑफ डाउनस्ट्रीम क्या होती है, x plus Y, मतलब यहाँ पे आपने देखा कि 18/12 प्लस वाई plus 18 by 12 minus y, इसकी आपको वैल्यू गिवन है। कितनी वैल्यू गिवन है, 6 7 जा 42 प्लस 6 कितना होगा, 48/7। ठीक है, अब यहाँ तो आप इसको क्या कर सकते हैं, आप इसको पूरा क्वाड्रेटिक बना के सॉल्व कर सकते हैं। दूसरा तरीका ये है इस क्वेश्चन को सॉल्व करने का कि आप क्या करो, आप यहाँ पे ऑप्शन से पुट करना शुरू कर दो। जैसे मैंने ऑप्शन से पुट किया, मैंने स्पीड ऑफ स्ट्रीम जो है जो आपको निकालनी है और जो ऑप्शन में आपको अवेलेबल है उसकी वैल्यू यानी कि y की वैल्यू मैंने 6 पहले पुट की। आपने 6 पुट की तो आपने देखा 18 बाई 18 हो जाएगा, 12 और 6 18। फिर आपने देखा 18 बाई 6 हो जाएगा, 12 माइनस 6 कितना होगा, 6। तो आपने देखा यहाँ से कितना आ गया आपके पास 3 और 1 4। पर टाइम जो है टोटल कितना लग रहा है 48/7। इस वैल्यू को रख के 6 वैल्यू को रख के टाइम कितना लग रहा है 4, मतलब ये ऑप्शन जो है आपका गलत आ गया। फिर आपने 7 वैल्यू रखी, 7 आपने वैल्यू रखी तो आपने देखा 12 और 7 कितना हो गया 19, 18, 12 में से 7 गया कितना आ गया आपके पास 5 आ गया। तो आपको एक चीज चेक करनी है, क्या आपने यहाँ पे देखा कि आपको जो है यहाँ पर कितना गिवन है, 7 गिवन है, मतलब इन दोनों में से 12 प्लस वाई या 12 माइनस वाई में एक वैल्यू ऐसी होनी चाहिए जो 7 का मल्टीपल हो। मतलब मैं ये कहना चाह रहा हूँ क्या कि जो यहाँ पे 19 आया, जो यहाँ पे 5 आया, अगर मुझे टोटल मिला के प्लस करके इसको डिनोमिनेटर में अगर मुझे 7 लाना है तो इनमें से कोई एक मल्टीपल तो 7 का होना चाहिए। अब आपने देखा 19 भी 7 का मल्टीपल नहीं है, 5 भी 7 का मल्टीपल नहीं है, इसको सॉल्व करके भी कभी भी आपका 48/7 नहीं आएगा। फिर आपने 18 बाई आपने y की वैल्यू 8 रखी तो 12 प्लस 8 कितना हो गया यहाँ पे 20 हो गया आपके पास, और 18 बाई 12 माइनस 8 कितना हो गया आपके पास 4 हो गया। तो आपने देखा इसकी वैल्यू जो है आपकी 0.9 आ गई और इसकी वैल्यू जो है आपकी कितनी आ गई 9/2 4.5। तो 4.5 और ये कितना हो गया 5.4 प्लस ये कुछ है कितना, मतलब आपने दोनों को जोड़ा तो आपने देखा कितना आ गया 0.9 प्लस 4.5 कितना हो गया 5.4। यहाँ पे वैल्यू कितनी है 6 पॉइंट कुछ है, मतलब ये वाली वैल्यू भी गलत, तो फाइनली ये वाली वैल्यू बचती है। अब रख के देख लो 18 12 और 9 कितना 21। अब 21 आपने देखा 7 का मल्टीपल है, मतलब इससे क्वेश्चन सॉल्व होने के चांसेस हैं। 12 में से 9 गया कितना 3, आपने देखा यहाँ से सॉल्व किया 6 आ गया और ये कितना है 6/7। तो आपने देखा 6 में अगर मैं 6/7 जोड़ूंगा तो आपको पता है ये 6 सही 6/7 हो जाएगा, तो ये ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है। अब ये वाला क्वेश्चन है, देखो इस क्वेश्चन को सॉल्व करने का एक तरीका है, बहुत बेस्ट तरीका है। आपने देखा कि ये क्वेश्चन क्या लिखा हुआ है, x square by y square plus y square by x square लिखा है। तो आप क्या करो, आप वाई स्क्वायर को यहाँ पे ऐसे लिख लो, मतलब इस वाली ये जो टर्म है सेकंड वाली, मतलब प्लस के बाद जो लिखा हुआ है, आप न्यूमिनेटर और डिनोमिनेटर में वाई स्क्वायर डिवाइड कर दो। तो आपने देखा न्यूमिनेटर में अगर वाई स्क्वायर डिवाइड किया तो वाई स्क्वायर से वाई स्क्वायर कट गया और डिनोमिनेटर में आपके पास क्या बचेगा, x square plus y square. इसकी वैल्यू आपको कितनी गिवन है 7। मतलब अगर मैं x by Y की वैल्यू a रख दूं तो आपके पास क्या लिखा हुआ है, आपने देखा आपके पास लिखा है कि a square Plus 1 by a square लिखा है जिसकी वैल्यू आपके पास कितनी है 7। तो a square plus 1 by a square लिखा है जिसकी वैल्यू 7 है, आपको निकालना क्या है। अगर आप देखो कि दोबारा मैं अब सेकंड वाले में क्या करूं, मैं न्यूमिनेटर और डिनोमिनेटर दोनों में y cube से डिवाइड कर दूं, तो आपने देखा x cube by y cube plus 1 by x cube by y cube, यानी कि ये क्या लिखा हुआ है आपका, ये लिखा हुआ है a cube plus 1 by a cube, ठीक है। और या फिर आप डायरेक्ट भी समझ सकते हैं, इतना तो आप अब समझ चुके हैं सारी चीज़ें सॉल्व कर करके क्या, कि मैं इसको डायरेक्ट भी लिख सकता हूँ कि x square plus y square, और यहाँ पे इसको ऐसे भी लिखा जा सकता है 1 by x square plus y square, ये वाई स्क्वायर जो है न्यूमिनेटर में गया होगा, ठीक है, ऐसे भी आप लोग समझ सकते हैं। तो आपने देखा a square plus 1 by square की वैल्यू गिवन है, a cube plus 1 by a cube की वैल्यू आपको निकालनी है। तो आप क्या करो, a square plus 1 by square से सबसे पहले a plus 1 by a की वैल्यू निकाल लो, उसके बाद a cube plus 1 by a cube की वैल्यू निकालना आसान हो जाएगा। आपने देखा कैसे निकालेंगे, आपने देखा दोनों side, left hand side right hand side, दोनों साइड मैंने दो दो जोड़ दिया, दो दो जोड़ा तो मैंने देखा लेफ्ट हैंड साइड में मेरे पास क्या लिखा है, लेफ्ट हैंड साइड में मेरे पास लिखा है a plus 1 by a का होल स्क्वायर, और राइट हैंड साइड में कितना लिखा है 9। 9 क्या होता है, 3 का स्क्वायर, मतलब मेरे पास a plus 1 by a की वैल्यू कितनी आ गई 3। A plus 1 by a की वैल्यू अगर 3 है तो a cube plus 1 by a cube की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 3 का क्यूब माइनस 3a, तो 3 का क्यूब कितना 27 में से 9 गए कितना आपका 18, आपका आंसर आ जाएगा 18 जो है बिल्कुल सही है। ये वाला क्वेश्चन है, आपको बोला है after allowing 15% discount a dealer wishes to sell a machine for इतना, आपको बताना है उसका मार्क प्राइस। आपने मान लिया मार्क प्राइस जो होगा वो एमपी होगा, आपने मान लिया मार्क प्राइस जो है वो एमपी है, ठीक है, उसमें 15% डिस्काउंट दे दिया। तो आपने देखा मार्क प्राइस की वैल्यू अगर अपने आप में 100% है, उसमें 15% की छूट दे दी, तो आपने देखा 100% में से 15% अगर मैं माइनस करूँ तो बचा कितना, 85%। तो आपने देखा मार्क प्राइस के जो 85% की वैल्यू है वो कितनी गिवन है आपको, वो आपको गिवन है 1,22,700। तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करने में मुझे नहीं लगता आपको कोई दिक्कत होनी चाहिए, सिर्फ इतना सा क्वेश्चन है। अब देखो आप ये 17 पे गया, ये 20 पे गया, तो मार्क प्राइस जो है वो आपका कितना हो जाएगा, आपने देखा 3 जीरोज आ जाएंगी और 27 54 और 12 दूनी 24, इसको डिवाइड करना है आपको 7 से, 17 से सॉरी, तो 17 1 4 4 3 5 2.94 आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो ये आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। अब ये वाला क्वेश्चन है, देखो कैसे करेंगे आप लोग, क्या करो आप इस क्वेश्चन में आप इसको डायरेक्ट सॉल्व करो। देखो आपने क्या किया, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दिया सबसे पहले, ठीक है। आपने क्या किया, आपने क्रॉस मल्टीप्लाई किया, क्रॉस मल्टीप्लाई करके आपने देखा कि 8r into 14 r square minus 8r plus 1, ठीक है। तो आपने देखा 14 into 8r, 14 into 8r की वैल्यू आपके पास कितनी हो जाएगी, 112r। तो यहाँ पे कितना हो गया, plus 1, ठीक है। तो फिर आपने देखा कि are square plus 1 की वैल्यू आपके पास कितनी गिवन है, यहाँ पे अगर 8r मैं लेफ्ट हैंड साइड में ले जाऊँ तो ये आपका ऐड हो जाएगा, तो यहाँ पे कितना आ गया 120r, ठीक है। आपको बोला है r plus 1 by r की वैल्यू बताओ। R plus 1 by r की वैल्यू बताने के लिए आपको क्या करना है, आप दोनों साइड r से डिवाइड कर दो। तो आपने देखा कि इधर क्या लिखा है 120 r by are, यानी कि 120 लिखा है, इधर क्या लिखा है are square by are कितना हो जाएगा r, और 1 बाई are आपके पास बचा, तो r plus 1 by r की वैल्यू जो है वो आपके पास कितनी आ गई 120 आ गई। आसान क्वेश्चन है। अब ये वाला क्वेश्चन है, आपको बोला है कि एवरेज वेट 15 एथलीट और 3 ट्रेनर्स का जो है वो कितना है 60 kg। अब 4 मोर एथलीट्स आ जाते हैं, मतलब 4 और एथलीट आ जाते हैं जिनका जो है एवरेज वेट कितना है आपके पास 63 kg, और उनको ग्रुप में इंक्लूड कर लिया जाता है। आपको बोला what is the average weight rounded off to the integer of the group, ठीक है। तो आपने देखा क्या पहले आपने देखा कि 15 एथलीट हैं और 3 ट्रेनर्स हैं, मतलब टोटल मिला के जो बंदे हो गए वो कितने हो गए 18 बंदे हो गए। उनका एवरेज वेट कितना है 60 किलो। अगर 18 बंदों का एवरेज वेट 60 किलो है तो टोटल वेट 18 बंदों का कितना हो जाएगा, average into number of people in the group. तो आपने देखा कि नंबर ऑफ पीपल कितने 18 और एवरेज कितना 60, तो टोटल वैल्यू कितनी हो गई, मतलब टोटल वेट जो है वो आपके पास कितना आ गया 18 इंटू 7। फिर आपने देखा 4 और एथलीट आए जिनका एवरेज वेट 63 किलो है, तो टोटल कितना हो जाएगा 63 इंटू 4। अब डिवाइड कर दो किससे, अब आपको बताना है एवरेज वेट पूरे ग्रुप का आपको एवरेज वेट बताना है। आपने देखा 18 बंदे पहले थे, 4 बंदे और आ गए, मतलब नंबर ऑफ पर्सन जो अब हो गए वो कितने हो गए 22 हो गए। अब आप इसको सॉल्व कर लो। आपने देखा इसको सॉल्व किया आपने तो आपका आया कितना 1080, और यहाँ पे कितना आ जाएगा 252 आ जाएगा आपके पास। डिवाइड कर दो 22 से, तो आपने देखा कि ये 1332 बाय 22 है और फिर ये 11 पे जाएगा और ये कितने पे जाएगा आपका 6 6 6, ठीक है, 6 6 6 पे चला जाएगा ये। हाँ, तो आपने देखा ये कितने पे गया 6 पे, 0.60.5454, तो 6.5, तो 6.5 यानी कि राउंड ऑफ में कितना हो जाएगा ये 61 हो जाएगा। तो ये जो है आपका करेक्ट आंसर है, ठीक है ना। तो ध्यान रखना बड़ा पास पास से ही ऑप्शन है, देखो 60 और 61 दोनों गिवन है, तो आप ध्यान रखना कैलकुलेशन के हिसाब से 60.545 है जो कि राउंड ऑफ में करके आपका 61 हो जाएगा, ठीक है ना। और एलिगेशन से भी ये क्वेश्चन हो जाएगा, ठीक है, आपको पता ही है एलिगेशन से भी हम लोग इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। कैसे करेंगे, आपने देखा कि 15 एथलीट और 3 ट्रेनर्स, इनका एवरेज वेट कितना है 60 किलो। फिर आपने देखा 4 और एथलीट आ गए जिनका एवरेज वेट कितना है 63 kg। अब टोटल मिला के यानी कि ये 18 बंदे ये 4 बंदे, अब टोटल मिला के जब इन्होंने ग्रुप बना लिया तो उसका आपको एवरेज वेट बताना है, मतलब इसकी वैल्यू आपको बतानी है। और आपने देखा 60 बंदे मतलब 60 एवरेज वेट कितनों का था, 18, 15 एथलीट और 3 ट्रेनर्स का, यानी कि टोटल मिला के बंदे कितने थे 18, और 4 एथलीट का जो था वो कितना था 63 kg। तो आपने देखा जब मैं इसका रेशो बनाऊंगा तो ये कितना हो जाएगा 9:2, ठीक है। तो आपने देखा 60 और 63 इन दोनों का डिफरेंस कितना आएगा 3, 3 को 9:2 में डिवाइड कर दो तो आपने देखा 9 और 2 11, 11 की वैल्यू कितनी 3, 1 की वैल्यू कितनी हो जाएगी 3/11। तो आपने देखा 2 की वैल्यू कितनी हो जाएगी 6/11, 6/11 की वैल्यू कितनी होती है 0.5454, ठीक है। तो आपने देखा 60 से वैल्यू बड़ी होनी चाहिए, 63 से वैल्यू छोटी होगी, क्योंकि 60 और 63 के बीच के वैल्यू होनी है। तो आपने देखा 60 में अगर आप 0.5454 जोड़ेंगे तो 60.5454 हो जाएगा, जो कि 61 के इक्वल है, ठीक है ना, राउंड ऑफ में। तो ऐसे भी कर सकते हैं। अब ये वाला क्वेश्चन है, आपने देखा 7 या 21, 21 और 6 कितना होता है 27, तो ये कितना हो गया 27/7। और अगर मैं मल्टीप्लाई लिख दूं यहाँ पे तो न्यूमरेटर की जगह डिनोमिनेटर आ जाएगा, डिनोमिनेटर की जगह न्यूमरेटर आ जाएगा। ये गया 2 पे, 7 से 7 कट गया, मतलब इतनी चीज़ को सॉल्व करके आपका कितना आ गया 1/2 आ गया, ठीक है। माइनस, अब आपने देखा कि मैं इसको लिख सकता हूँ 6/4 और ये कितना लिखा है 4 दूनी 8, 4, 4 दूनी 8 और 3 11, 11/4, तो ये कितना हो गया 5/4। तो 3 में से 5/4 अगर मैं घटा दूं और यहाँ पे कितना है प्लस a/4, तो 4 तिया 12 में से 5 गए कितना 7 हो जाएगा, 7/4 प्लस a/4 equal to 0। तो आपने देखा ये 2/4, तो 2 4 minus 7 plus a equal to 0, तो a minus 5 equal to 0, तो 4 इधर मल्टीप्लाई होगा तो 0 ही हो जाएगा। ए की वैल्यू आपके पास कितनी आ गई, 5 आ जाएगी, ठीक है। आपको बोला है how many BRICS, मतलब कितनी ब्रिक्स चाहिए जिनकी डायमेंशन जो है इतनी है, मतलब एक ब्रिक है जिसकी लेंथ इतनी है, ब्रेड्थ इतनी है, हाइट इतनी है, ठीक है। तो आपको बताना है कितनी ब्रिक्स चाहिए ताकि अगर आपको वॉल कंस्ट्रक्ट करनी हो, एक वॉल बनानी हो, मतलब एक दीवार बनानी हो, तो इतनी डायमेंशंस की ब्रिक आपको कितनी रिक्वायर्ड है, ठीक है। आपको कोई और मटेरियल यूज नहीं करना, मतलब आपको ये मानना है कि कोई और मटेरियल यूज नहीं हुआ, सिर्फ दीवार को बनाने में क्या हुआ है, ईंटों का यूज हुआ है, यानी कि ब्रिक्स, यानी कि ब्रिक्स का यूज हुआ है, मतलब ये समझ सकते हैं। तो आपको बताना है कि कितनी नंबर ऑफ ब्रिक्स चाहिए, ठीक है। आप समझ गए इतनी बात। तो आपने देखा कि वॉल्यूम ऑफ वॉल जो होगा, आपने देखा वॉल्यूम ऑफ वॉल जो होगा आपके पास वो कितना आ जाएगा। आपने देखा वॉल्यूम ऑफ वॉल जो है, अगर मैं बताऊं क्या कि वॉल्यूम ऑफ ब्रिक को अगर मैं नंबर ऑफ ब्रिक्स से डिवाइड कर दूं, मतलब एक ब्रिक का वॉल्यूम इतना, अगर मैं मान लूं कि नंबर ऑफ ब्रिक्स जो है वो एन लगेंगी, तो एन नंबर ऑफ ब्रिक्स का वॉल्यूम कितना हो जाएगा, n into volume of brick, ठीक है, इक्वल टू किसके हो जाएगा, वॉल्यूम ऑफ वॉल। मतलब एक वॉल को बनाने में जो नंबर ऑफ ब्रिक्स लगेंगी उसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी आपके पास, वॉल्यूम ऑफ वॉल Divide by volume of brick. क्यों? क्योंकि हमें वॉल बनानी है ब्रिक्स जोड़ जोड़ के, जोड़ जोड़ के, जोड़ जोड़ के। मतलब मुझे ये मान लो कि अगर एन ब्रिक जोड़नी है तो मतलब मुझे volume of brick, volume of brick n times जोड़ना पड़ेगा। ठीक है, इतनी चीज आपको समझ आ गई होगी। और जब मैं इस सबको जोड़ लूंगा तो मेरे पास जो है वॉल्यूम ऑफ वॉल आ जाएगा कि इतनी वॉल बनाने के लिए इतनी नंबर ऑफ ब्रिक्स रिक्वायर्ड है। तो आपने देखा नंबर ऑफ ब्रिक्स की वैल्यू अगर एन हमने मान ली तो उसकी वैल्यू निकालने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, वॉल्यूम ऑफ वॉल को डिवाइड करना पड़ेगा वॉल्यूम ऑफ ब्रिक्स से। तो आपको पता है क्या कि वॉल का भी आपको डायमेंशन गिवन है, length into breadth into height. Volume अगर निकालेंगे तो आपको यहाँ पे पता चल गया एक चीज क्या कि वॉल जो है वो भी आपका क्यूबॉइड की फॉर्म में है, क्योंकि लेंथ भी है, ब्रेड्थ भी है, हाइट भी गिवन है, और जो आपकी ब्रिक है वो भी आपकी क्यूबॉइड की फॉर्म में है। तो जब आपको वॉल्यूम निकालना है तो वॉल्यूम का फॉर्मूला क्या होता है, length into breadth into height. तो आपने देखा लेंथ कितनी है 8, ये मीटर में है। अब यहाँ पे आपने देखा कि ब्रिक जो थी वो सेंटीमीटर में थी सारी डायमेंशंस, तो आप सबको सेंटीमीटर में चेंज कर लो। 8 मीटर जो होता है वो 800 सेंटीमीटर के इक्वल होगा, 6 मीटर जो होता है वो 600 सेंटीमीटर के इक्वल होगा, क्योंकि 1 मीटर में 100 सेंटीमीटर होते हैं। 6 आ गया तो 6 तो है यहाँ पे 100 पे गया, और ये यहाँ पे 2 पे गया, और 25 यहाँ पे कितने पे गया, 4, 4 दूनी 8, 8 8 जा कितना होगा 6400 जो है हमारे पास नंबर ऑफ ब्रिक्स चाहिए। मतलब ये जो एक ब्रिक है जिसकी डायमेंशन है 25 इंटू 11.25 इंटू 6, अगर ये हमें 6400 ब्रिक्स मिल जाए तो हम वॉल बना लेंगे जिनकी डायमेंशन है 8 मीटर इंटू 6 मीटर इंटू 22.5 सेंटीमीटर। ठीक है, अब क्वेश्चन बोला है दो ट्राइंगल है, कौन कौन सी, ABC और दूसरी ट्राइंगल कौन सी है PQR। दोनों आइसोसेलेस ट्राइंगल है। ठीक है, दोनों जो ट्राइंगल्स है वो आइसोसेलेस ट्राइंगल है। आपने देखा AB जो है वो AC के इक्वल है और PQ जो है वो PR के इक्वल है। फिर आपको बोला है कि AB जो है वो PQ के इक्वल है और BC जो है वो आपका QR के इक्वल है, और आपको एंगल B दे दिया कितना 50 डिग्री। तो आपने यहां से देखा, पहली चीज तो आपने ये देखी क्या, आपने देखा AB AC के इक्वल है और फिर आपने देखा AB जो है PQ के इक्वल है। तो आपने देखा कि अगर AB AC के इक्वल है और PQ PR के इक्वल है, तो आपको क्वेश्चन में एक और चीज दी है क्या कि AB जो है PQ के इक्वल है। अब AB जो है AC के भी इक्वल है, AB PQ के भी इक्वल है, और PQ जो है वो QR के इक्वल है, सॉरी PR के इक्वल है। देखो मैं लिख के बताता हूँ, आपने देखा AB जो है AC के इक्वल है और आपको बोला है कि AB जो है PQ के भी इक्वल है, और PQ किसके इक्वल है, आपने देखा PQ जो है वो PR के इक्वल है, मतलब AC जो है वो PR के इक्वल हो जाएगा। ठीक है, आपने देखा AC जो है वो किसके इक्वल हो जाएगा, PR के इक्वल हो जाएगा।
तो आपने देखा कि ये जो AC है ये PR के इक्वल हो गया, और AB जो है वो PQ के इक्वल हो गया, और BC जो है वो QR के इक्वल हो गया। तो ये दोनों ट्रायंगल तो अब आपको यहाँ पे समझ आ गया क्या कि ये दोनों ट्रायंगल तो आपस में कॉन्ग्रुएंट हो जाएंगी, ठीक है, बाय SSS property. तो आपने देखा ये दोनों ट्रायंगल आपस में कॉन्ग्रुएंट हो गई। अब आपने देखा एंगल B 50 है, अगर एंगल B 50 है तो एंगल Q भी आपका 50 हो जाएगा, ठीक है। आपको बताना है एंगल R, angle R बताना है। आपने देखा PQR एक आइसोसेलेस ट्रायंगल है जिसमें PQ PR के इक्वल है। तो एक ट्रायंगल में जब दोनों एक ट्रायंगल में दो साइड जब इक्वल होती है तो उनके सामने वाले एंगल भी इक्वल होते हैं, तो ये वाला एंगल भी आपका 50 डिग्री हो जाएगा, ठीक है। तो एंगल are आपके पास कितना आ गया, 50 डिग्री आ गया। क्वेश्चन में आपको बोला a dealer professes to sell his good at cost price but uses 900 gram weight for a 1 kg। मतलब उसने यूज कितना किया, 900 ग्राम, पर ग्राहक को कितना कहा कि मैं 1 किलो यानी कि 1000 ग्राम तुझे दे रहा हूं। तो जो शॉपकीपर को है वो कॉस्ट कितने की पड़ रही है? आपने देखा जब शॉपकीपर ने उसको खरीदा होगा तो 900 ग्राम खरीदा होगा उसको। मतलब देखो मेरा कहने का मतलब क्या है, ये चीज समझो। शॉपकीपर ने एक तराजू पे तोल के दी चीज, ठीक है, और जो खरीदने वाला है यानी कि जो कस्टमर है उसको तो वो बोल रहा है क्या कि मैं तेरे को 1000 ग्राम यानी कि 1 किलो दे रहा हूँ, पर उसको पता है शॉपकीपर को क्या कि मैं दे तो 900 ग्राम रहा हूँ। तो मतलब जो शॉपकीपर ने कॉस्ट पे की थी वो कितने की की थी, 900 ग्राम की कॉस्ट पे की थी, और कस्टमर से जो है वो 1000 ग्राम की कॉस्ट ले रहा है। मतलब जो उसका सेलिंग है वो इतना है, जो उसका कॉस्ट है वो इतना है। तो आपने देखा कॉस्ट प्राइस और सेलिंग प्राइस का रेशियो आपके पास कितना आ जाएगा, 9:10। तो प्रॉफिट निकाल लो, प्रॉफिट की वैल्यू कितनी होती है, selling price minus cost price. तो आपने देखा सेलिंग प्राइस का रेशियो कितना 10, कॉस्ट प्राइस का कितना 9, तो दोनों का डिफरेंस कितना आ गया 1। और प्रॉफिट परसेंटेज अगर निकालना हो तो profit by cost price, cost price की वैल्यू कितनी है 9 इंटू 100% होता है, तो 100 बाई 9 यानी कि 11 सही 1/9% आपका करेक्ट आंसर होगा। अब ये वाला क्वेश्चन है, आपको बोला average marks score by a student, मतलब एक स्टूडेंट ने जो एवरेज मार्क्स स्कोर किए 4 सब्जेक्ट्स में, ठीक है, 4 सब्जेक्ट्स में जो एवरेज मार्क्स स्कोर किए वो कितने किए, 75। But when the marks of English are added to it, मतलब अगर मैं इन 4 सब्जेक्ट्स में इंग्लिश के मार्क्स इंक्लूड कर दूं तो एवरेज कितना हो जा रहा है, 70 हो जा रहा है। आपको बताना इंग्लिश में उसने कितना स्कोर किया। देखो आपने देखा इंग्लिश के मार्क्स कौन से वाले एवरेज में गिवन है, आपने देखा 70 वाले एवरेज में इंग्लिश के मार्क्स गिवन है, मतलब इंग्लिश के मार्क्स कौन से वाले एवरेज में कंसीडर हो रहे हैं, आपने देखा 70 वाले में, मतलब इंग्लिश के मार्क्स जो है 70 तो होंगे होंगे। फिर आपने देखा कि जब इंग्लिश के मार्क्स जुड़ गए तो 4 सब्जेक्ट के एवरेज में भी 5 का डिक्रीमेंट आ गया। ठीक है, आपने देखा कि जब 4 सब्जेक्ट्स थे खाली, उनका एवरेज मार्क्स कितना था, 75। ठीक है, अब मैंने उसमें इंग्लिश के मार्क्स जोड़ दिए तो एवरेज कितना आ गया, 70 आ गया। तो आपने देखा कि इंग्लिश के मार्क्स आने की वजह से क्या हो रहा है कि 4 सब्जेक्ट्स का जो एवरेज है वो भी घट रहा है। कितना घट रहा है, 5 घट रहा है। मतलब बात ये हुई होगी क्या कि इंग्लिश के मार्क्स होंगे कम, उसने 4 सब्जेक्ट से थोड़े थोड़े मार्क्स लेके इंग्लिश के मार्क्स जो है एवरेज 70 पे ला दिया, मतलब 70 जो है इंग्लिश के मार्क्स आप मान लो। और उसमें आपने देखा कि 4 सब्जेक्ट्स में, मतलब इंग्लिश के मार्क्स की वजह से 4 सब्जेक्ट्स में जो एवरेज गिर गया वो कितना गिरा, 5 का। तो 5 अगर एवरेज गिरा तो टोटल कितना गिरा, 20 गिरा। तो आपने देखा इंग्लिश के मार्क्स उसके कितने रहे होंगे, 50। तभी उसने चारों सब्जेक्ट से 5 5 5 5 लेके जो एवरेज स्कोर अपना बनाया होगा 70, और वो 4 सब्जेक्ट्स का भी 70 रह गया, इंग्लिश का भी आपका 70 रह गया। ठीक है, तो समझ पाए होंगे आप लोग, उम्मीद करता हूँ। या फिर फॉर्मूला क्या, आपने देखा कि जब 4 सब्जेक्ट्स और इंग्लिश के मार्क्स इंक्लूड किए तो 70 एवरेज बना, तो टोटल स्कोर कितना हो गया पांचों सब्जेक्ट्स का, 70 इंटू 5। और फिर आपने देखा कि 4 सब्जेक्ट्स का जो टोटल है वो कितना है, 75 इंटू 4, तो 350 घटा दो, 350 में से 300 घटाया तो कितना आ जाएगा, 50। ये आपका इंग्लिश का स्कोर आ जाएगा। आपको बताना है ग्रेटेस्ट कौन सा है, तो आपको पता है इसकी वैल्यू कितनी होती है 0.67, इसकी वैल्यू कितनी होती है 0.8, तो सबसे ग्रेटेस्ट तो यही हुआ। अब ये वाला क्वेश्चन है, आपने देखा P ratio Q की वैल्यू आपको गिवन है कितनी, 10:11, Q ratio R की वैल्यू गिवन है 11:12। तो आपने देखा सबसे पहले तो इस रेशो को एग्रीगेट कर लो, मतलब दोनों रेशो को जोड़ के एक रेशो बना लो। आपने देखा दोनों रेशो में कॉमन क्या है, Q, Q की वैल्यू इक्वल बना लो। आपने देखा कि Q की वैल्यू तो इक्वल ही है, तो आपको कुछ करने की जरूरत पड़ी नहीं, तो 10:11:12 जो है वो आपकी किसकी वैल्यू आ गई, P ratio Q ratio R की आपके पास वैल्यू आ गई। तो आपने देखा P plus Q 10 plus 11, Q plus R 11 plus 12, R plus P 12 plus 10। तो आपने देखा 10 प्लस 11 कितना 21, 11 प्लस 12 कितना 23, 22। तो 21:23:22 जो आपका करेक्ट आंसर होगा। आपको बोला टोटल सरफेस एरिया आपको गिवन है किसका, सॉलिड हेमिस्फीयर का, आपको उसका वॉल्यूम बताना है। पाई की वैल्यू जो है वो आपको 22/7 लेनी है। तो आपको पता है सॉलिड हेमिस्फीयर है, उसका टोटल सरफेस एरिया का फॉर्मूला क्या होता है, आपको पता है कर्व सरफेस जो होता है वो होता है 2 pi r square. Total surface area कितना हो जाएगा 3 पाई are square. तो 3 इंटू पाई की वैल्यू 22/7 are square, और ये कितना हो गया आपके पास 16। देख लो कितने पे जाएगा, आपने देखा कि एक बार तो 7 पे जाएगा 7, और फिर उसके बाद 154 7 5 7 5 6 पे जाएगा ये। फिर आप इसको 3 पे काट दो तो आपने देखा 25 252। तो are square की जो वैल्यू हो गई वो कितनी हो गई 252 इंटू 7, यानी कि ये आपके पास कितना हो गया 1764। तो 1764 जो है वो क्या होता है 42 का स्क्वायर। तो रेडियस की वैल्यू जो है आपके पास कितनी आ गई 42 सेंटीमीटर। वॉल्यूम निकाल लो, वॉल्यूम कितना होता है हेमिस्फीयर का 2/3 पाई are cube.
तो रेडियस की वैल्यू कितनी है 42 सेंटीमीटर, 7 या 21, 21 दूनी 42, तो ये कितना हो गया 88, और 42 इंटू 42 कितना होता है 1764। तो इन दोनों को मल्टीप्लाई करोगे, यूनिट डिजिट आपके पास 2 आना चाहिए, सभी ऑप्शन का यूनिट डिजिट 2 है। तो सॉल्व कर लो, आपने देखा इसको सॉल्व करके 15 52 32, मतलब 1,55,232 आपका करेक्ट आंसर होगा। आपको बताना है how many two digit number are possible, how many two digit number are divisible by 3 और 5। ठीक है, तो आपको बताना है कि 2 डिजिट नंबर बताओ जो 3 पे भी जाते हो और जो या फिर मतलब 3 पे भी जाते हो या फिर 5 पे जाते हो। ठीक है, तो आपने देखा पहली बात तो टू डिजिट नंबर होते कौन से, आपको पता है 10 से लेके 99 तक 2 डिजिट नंबर होते हैं। मतलब जो स्मॉलेस्ट 2 डिजिट नंबर होता है वो कौन सा होता है 10, और लार्जेस्ट या ग्रेटेस्ट टू डिजिट नंबर जो होता है वो कितना होता है 99 होता है। तो आपको बताना है कि ऐसे कितने 2 डिजिट नंबर हैं जो 3 पे भी जाएंगे और जो 5 पे भी जाएंगे। ठीक है, तो आपने देखा पहले जो 3 पे जाएंगे वो कौन है 2 डिजिट नंबर ऐसे, तो आपने देखा सबसे स्मॉलेस्ट नंबर जो है 2 डिजिट जो 3 पे जाएगा वो 12 है, और सबसे लार्जेस्ट जो है वो कितना 99 है। ठीक है, फिर आपने देखा 5 पे जो जाएंगे तो स्मॉलेस्ट क्या है 10 और लार्जेस्ट कितना है 95। अब आपने देखा कि इसमें भी कुछ ऐसे नंबर होंगे, मतलब ये जो नंबर है ये 3 के डिविजिबल है, ये नंबर 5 के डिविजिबल है। तो आपने देखा इन नंबर में भी कुछ नंबर ऐसे होंगे जो 5 पे भी जाएंगे और इन नंबर में भी कुछ ऐसे नंबर होंगे जो 3 पे भी जाएंगे। मतलब इन दोनों नंबर में ऐसे नंबर इंक्लूड है जो 3 पे भी जा रहे हैं और जो 5 पे भी जा रहे हैं। मतलब 12 से 99 के बीच में जो 3 के डिविजिबल नंबर है उसमें कुछ नंबर ऐसे भी होंगे जो 5 पे भी जाएंगे, यानी कि 3 इंटू 5 यानी कि वो 15 पे जा रहे हैं। ठीक है, और कुछ ऐसे नंबर होंगे 5 के मल्टीपल में जो 3 पे भी जाते होंगे, मतलब दोनों जगह वो कॉमन आ गए। तो आपने देखा कि अगर वो दोनों जगह दो बार ऐड हो चुके हैं तो आपको एक बार घटाना भी पड़ेगा। अब घटाना क्या पड़ेगा आपको कि 3 और 5 दोनों का मल्टीप्लीकेशन, यानी कि वो 15 पे डिविजिबल होंगे नंबर, वो आपको घटाने पड़ेंगे। तो आपने देखा 15 पे स्मॉलेस्ट नंबर जो है 2 डिजिट जो जाएगा वो कितना है 15, और लार्जेस्ट नंबर कितना है 90। तो आपने देखा कि 15, 30, 45, 60, 75, 90। तो आपने देखा 15 पे जो 2 डिजिट नंबर डिविजिबल है वो टोटल नंबर कितने अच्छे हैं, ये तो आपने वैसे ही निकाल लिया। और ये आप एपी से निकाल लो। आपने देखा फर्स्ट टर्म ये है, लास्ट टर्म ये है, कॉमन डिफरेंस कितना है 3 का अगर डिविजिबल आप चेक कर रहे हो तो कॉमन डिफरेंस कितना 3 हो जाएगा। तो आपको पता है एपी का फॉर्मूला क्या होता है, last number equal to first number plus n minus 1 d, d जो होता है कॉमन डिफरेंस। तो आपने देखा लास्ट नंबर कितना 99, फर्स्ट नंबर कितना 12, n minus 1 की वैल्यू डिवाइड कर दो d से, d कितना 3, तो आपने देखा 87 आ जाएगा। 87 बाई 3, 87 बाई 3 आपके पास कितना आ जाएगा 29।
तो n की वैल्यू कितनी आ गई, 29 प्लस 1 30। मतलब जो 3 पे डिविजिबल नंबर है, 2 डिजिट नंबर, वो टोटल कितने नंबर है, 30 नंबर है। अब वो निकाल लो 5 पे डिविजिबल जो नंबर है, तो 95 में से 10 गया, डिवाइड कर दिया आपने 5 से, प्लस 1, इसकी वैल्यू जो है वो आपकी n आ जाएगी, n की वैल्यू। तो आपने देखा ये 85 हो गया, 85 को अगर मैं 5 से डिवाइड करूँ 17 प्लस 1 18, तो नंबर ऑफ टर्म्स कितनी आ गई आपके पास, 18 आ गई, जो कि 5 पे जाती हैं। तो आपने देखा जो 3 पे डिविजिबल नंबर है, 2 डिजिट नंबर, वो कितने हैं, 30। जो 5 पे डिविजिबल है वो कितने हैं, 18। और अब इन दोनों नंबर में ऐसे नंबर भी है, मतलब ये ऊपर वाले में 3 पे भी डिविजिबल, 5 पे भी, नीचे वाले में 5 पे भी और 3 पे भी, मतलब 3 और 5 यानी कि दोनों पे अगर जा रहे हैं, मतलब 15 पे जा रहे हैं, तो 15 पे जो जा रहे हैं नंबर वो इसमें भी ऐड हो गए, वो इसमें भी ऐड हो गए, तो डबलिंग पॉसिबल नहीं है, मतलब दो बार किसी एक नंबर को कैसे ऐड कर ले हम। तो वो नंबर काटने के लिए आप क्या करो, 15 पे जो डिविजिबल है 2 डिजिट नंबर यानी कि 6 नंबर ऐसे हैं, उनको माइनस कर दो, तो 48 में से 6 गया, कितना आ जाएगा आपके पास, 42 आ जाएगा। क्वेश्चन में बोला था price of an article is raised by कितना, 45%, फिर उस पे दो सक्सेसिव डिस्काउंट दिए हैं कितने के, 15% ईच। आपको बताना है ultimately the price of the article is, मतलब अब आपको बताना है कि प्राइस जो है वो हुआ कितना, इंक्रीज हुआ, डिक्रीज हुआ, तो कितने परसेंट हुआ, ठीक है, ये आपको बताना। एक सेकेंड, देखो हुआ क्या क्वेश्चन में, ठीक है। मान लो ये प्राइस पी था, तो पहले क्या हुआ, पहले इस वैल्यू में क्या किया, 45% का इंक्रीमेंट कर दिया, रेज कर दिया, मतलब इंक्रीमेंट कर दिया 45% का, कोई एक वैल्यू बन गई। फिर क्या किया, उस पर 15% डिस्काउंट दे दिया, तो फिर कोई एक वैल्यू बनी। अब उस पर दोबारा 15% आपने डिस्काउंट दे दिया, मतलब माइनस कर दिया, फिर एक वैल्यू बनी। तो आपको बताना है कि यहाँ से यहाँ तक जो चेंज आया वो कितना है, मतलब किसी एक वैल्यू में पहले 45% का इंक्रीमेंट किया, फिर 15% का डिक्रीमेंट किया, फिर दोबारा 15% का डिक्रीमेंट किया, ये पूरे क्वेश्चन में उन्होंने किया हुआ है, ठीक है। तो यहाँ तो ऐसा हो सकता है क्या कि आपको पता है 3 वैल्यू है, मतलब एक वैल्यू में एक बार इंक्रीमेंट हुआ है, दो बार डिक्रीमेंट हुआ है, तो आप इसको नेट चेंज के तरीके से भी सॉल्व कर सकते हैं। जैसे आपने देखा कि नहीं दो को सॉल्व कर लो, मैं बात के दो को करता हूँ, तो आपको पता है कि एक वैल्यू में अगर मैं दो बार डिक्रीमेंट करूंगा तो फॉर्मूला क्या होता है, -15 -15 प्लस 15 इंटू 15 बाई 100। तो आपने देखा माइनस का 30 आ जाएगा, प्लस का 2.25 आ जाएगा। तो आपने देखा ये कितना हो गया, ये आपके पास हो जाएगा 27.75 माइनस का। और अब इसको 45% के साथ सॉल्व कर लो, इन दोनों को सॉल्व करके आपके पास क्या आ गया, माइनस 27.75। अब 45% प्लस में है, ये माइनस में है, तो आपको पता है एक बार इंक्रीमेंट दूसरी बार डिक्रीमेंट का फॉर्मूला क्या होता है, x minus y minus x y by 100। तो आपने देखा 45 में से 27.75 गए, फिर 45 इंटू 27.75 बाई 100। तो आपने देखा कि इसको सॉल्व कर लेते हैं, तो इसको सॉल्व करके आपका कितना आ रहा है, पहले तो इन दोनों को माइनस कर दो, यहाँ पे 0.25 आएगा है ना, और 44 में से अगर मैं 27 घटाऊं तो 17 आएगा, और इसको सॉल्व करके आपके पास कितना आ रहा है 12.4875। तो आप जब इसमें से घटाओगे तो आपकी वैल्यू जो है वो कितनी आ जाएगी, 4.7625%। तो ये प्लस में मतलब इंक्रीमेंट हुआ है, तो इंक्रीज्ड बाय इतना आ जाएगा। या फिर एक और तरीका हो सकता है क्या कि आपने देखा कि किसी वैल्यू में पहले इंक्रीमेंट हुआ फिर दो बार डिक्रीमेंट हुआ, तो आपने देखा कि इनिशियल वैल्यू अगर 100 थी तो वैल्यू में इंक्रीमेंट हुआ कितना 45%, तो वैल्यू कितनी हो गई 145 हो गई। फिर उसमें डिक्रीमेंट किया दो बार, कितने कितने का 15-15%, तो आपने देखा 15% का डिक्रीमेंट तो 100 से वैल्यू कितनी हो गई 85 हो गई। फिर एक बार और डिक्रीमेंट किया कितने का 15% का, तो आपने देखा 100 से वैल्यू कितनी हो गई 85 हो गई दोबारा, ठीक है ना, क्योंकि यहाँ पे 15% का डिक्रीमेंट हुआ और यहाँ पे 45% का इंक्रीमेंट हुआ, ठीक है। तो अब आप इसको सॉल्व कर लो, आपने देखा 20 29 20 17 20 17, तो आपने देखा तीनों को आपने मल्टीप्लाई किया तो आपने देखा यहाँ पे कितना आ गया आपका 8000 और यहाँ पे कितना आ गया 8381। इनिशियल वैल्यू कितनी थी इतनी, फाइनल कितनी इतनी, इंक्रीमेंट हुआ कितने का इंक्रीमेंट हुआ 381 का। 8000 से 8381 वैल्यू होगी तो इंक्रीमेंट कितने का हुआ 381 वैल्यू का। तो आप 381 को 80 से डिवाइड करेंगे तो आपकी वैल्यू कितनी आ जाएगी 4.67625% आ जाएगी। क्वेश्चन बोला what is the volume of the largest right circular cone that can be cut out from a cube, जिसका एज जो है वो 10 सेंटीमीटर है, मतलब क्यूब यानी कि हर साइड जो है वो इक्वल होगी, जिसकी वैल्यू कितनी गिवन है 10 सेंटीमीटर। अब लार्जेस्ट क्यूब क्या होगा, आपको पता है लार्जेस्ट जो कोन, सॉरी लार्जेस्ट कोन क्या होगा इसके अंदर, कि जिसका बेस जो है वो साइड पे टच कर रहा हो, पहली बात तो ये, और जो उसका ऊपर वाला वर्टिसेस होगा मतलब कोन का जो बेस हो वो तो एक साइड ऑफ क्यूब पे पूरा पूरा टच कर रहा हो, मतलब जो सरकमफ्रेंस हो इसकी वो चारों साइडों को मतलब अगर ये ऊपर वाले फेस पे कोन का बेस जो है अगर टच कर रहा है तो ऊपर वाले फेस की चारों साइडों पे जो है सरकमफ्रेंस जो है कोन के बेस की टच हो रही हो, और जो वर्टिसेस हो ऊपर वाला सबसे वो वाला, तो ये सामने वाली साइड पे टच हो रहा हो, सामने वाले फेस पे, तो ये जो है लार्जेस्ट कोन बनता है, लार्जेस्ट राइट सर्कुलर कोन बनता है किसी क्यूब के अंदर। तो आप यहाँ से चेक कर सकते हैं क्या कि इसकी रेडियस कितनी होगी और इसकी हाइट कितनी होगी, क्योंकि हमें बताना है क्या वॉल्यूम। वॉल्यूम अगर हमें बताना है तो हमें पता होनी चाहिए हाइट भी हमें पता होना चाहिए, रेडियस भी। अब हाइट क्या हो गई, आपने देखा हाइट जो होगी वो जो क्यूब की हाइट है वही आपकी राइट सर्कुलर कोन की हाइट हो जाएगी, यानी कि 10 सेंटीमीटर। और जो रेडियस होगी, आपको पता है बेस की रेडियस आप कैसे निकालेंगे, आपने देखा कि टोटल लेंथ जो है क्यूब की किसी भी साइड की वो 10 सेंटीमीटर है, तो रेडियस की कितनी हो जाएगी, आधी हो जाएगी। मतलब यहाँ से लेके यहाँ तक डायमीटर हो जाएगा किसके, किसका, बेस ऑफ कोन का। बेस ऑफ कोन का डायमीटर जो है वो क्यूब की साइड के इक्वल है, तो रेडियस जो है वो कितनी हो जाएगी, आधी हो जाएगी, यानी कि 5 सेंटीमीटर हो जाएगी। अब आपके पास रेडियस भी आ गई और आपके पास हाइट भी आ गई, तो आपको पता है वॉल्यूम ऑफ कोन का फॉर्मूला क्या होता है, 1/3 पाई are square H. Are कितना, 5, यानी कि रेडियस कितना 5, 5 का स्क्वायर इंटू 10 कर दो, 10 कितना हाइट हो गई आपकी, तो पंजू पंजू 25 इंटू 10 250 बाई 3 पाई जो है वो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन बोला the difference between the compound interest and the simple interest on a given principal. आपको प्रिंसिपल गिवन है, टाइम गिवन है, रेट ऑफ इंटरेस्ट गिवन है, आपको प्रिंसिपल बताना है, ठीक है। प्रिंसिपल नहीं, आपको डिफरेंस गिवन है, किस किस का, आपको डिफरेंस गिवन है कंपाउंड इंटरेस्ट और सिंपल इंटरेस्ट का, ठीक है, किसी प्रिंसिपल पे 2 साल के लिए, और आपको रेट ऑफ इंटरेस्ट गिवन है, ठीक है, और इंटरेस्ट जो है कंपाउंडेड एनुअली है, आपको प्रिंसिपल बताना है। देखो डिफरेंस का फॉर्मूला क्या होता है, मतलब अगर आप 2 साल की बात कर रहे हो, फॉर the 2 years, formula जो होता है कंपाउंड इंटरेस्ट और सिंपल इंटरेस्ट के डिफरेंस का, वो क्या होता है, compound interest minus simple interest जो है उसकी वैल्यू किसके इक्वल होती है, प्रिंसिपल इंटू रेट बाय 100 का स्क्वायर। तो आपने देखा प्रिंसिपल आपको निकालना है, रेट कितना है 25 बाय 100, ये कितना हो जाएगा 4, और डिफरेंस कितना है, डिफरेंस आपको गिवन है कंपाउंड इंटरेस्ट और सिंपल इंटरेस्ट का कितना 1725। तो आपने देखा प्रिंसिपल की वैल्यू कितनी होगी 1725, प्रिंसिपल की जो आपकी वैल्यू हो जाएगी वो कितने के इक्वल हो जाएगी 1725 इंटू तो आपने देखा यहाँ पे 1/4 का स्क्वायर है, तो ये कितना हो जाएगा 1/16, तो यहाँ पे 16 से मल्टीप्लाई कर दो, तो इसकी वैल्यू जो है वो कितना आ जाएगी 27,600। तो प्रिंसिपल जो है वो आपके पास कितना आ जाएगा 27,600 आ जाएगा, जो कि आपका करेक्ट आंसर है। ठीक है, 3 साल के लिए फॉर्मूला ध्यान रखना कि जब 3 साल के लिए कंपाउंड इंटरेस्ट और सिंपल इंटरेस्ट के डिफरेंस का फॉर्मूला बनाते हैं वो अलग होता है, वो हमें आगे क्वेश्चन देखने को मिलेगा, हम उसमें बताएंगे। क्वेश्चन में बोला है 2a plus 5b की वैल्यू आपको गिवन है, ab की वैल्यू आपको गिवन है, आपको 4a square plus 25b square की वैल्यू बतानी है। देखो अगर आप ये जो टर्म है 2a plus 5b equal to 12, अगर मैं दोनों साइड स्क्वायर कर दूं तो यहाँ से मुझे लेफ्ट हैंड साइड से बनता दिख रहा है क्या 4a square plus 25b square. तो आपने देखा कि अगर ये p है, ये q है और p plus q का होल स्क्वायर करूंगा तो फॉर्मूला क्या होता है p square plus q square plus 2pq। तो आपने देखा p यानी कि 2a का स्क्वायर कितना हो जाएगा 4a square 25b square और 2 into 2a into 5b और 12 का स्क्वायर कितना होता है 144 होता है। तो आपने देखा AB की वैल्यू 3 गिवन है, तो 5 दूनी 10 दूनी 20, तो 4a square plus 25b square 144 minus 20 ab, ab की वैल्यू कितनी है 3, तो 20 इंटू 3 कितना 60, 144 में से 60 गया तो कितना आ जाएगा आपके पास 84 आ जाएगा। क्वेश्चन में बोला है एक्स सैलरी, मतलब एक्स एक बंदा है उसकी सैलरी जो है वो पहले इंक्रीज हुई 20%, फिर डिक्रीज हुई 20%। आपको बताना है कि उसकी सैलरी में चेंज क्या आया। तो आपने देखा कोई एक वैल्यू है, ठीक है, सैलरी को आप मान लो कि सैलरी कुछ वैल्यू है, ठीक है, तो किसी वैल्यू में अगर मैं एक बार इंक्रीमेंट कर दूं कितना 20% का, फिर जो वैल्यू आए उसमें एक बार डिक्रीमेंट कर दूं कितना 20% का, तो नेट चेंज क्या होगा। आपने देखा किसी वैल्यू में अगर एक बार मैं डिक्रीमेंट करूं दूसरी बार इंक्रीमेंट करूं, यानी कि एक बार अगर मैं x percent का इंक्रीमेंट कर दूं y percent का डिक्रीमेंट कर दूं, तो नेट चेंज क्या होता है x minus y minus x y by 100। तो 20 में से 20 गया कितना 0, और यहाँ पे क्या बचा माइनस 400 बाई 100, यानी कि माइनस 4। माइनस 4 से क्या शो कर रहा है कि डिक्रीमेंट हुआ है, माइनस से क्या शो हो रहा है कि डिक्रीज हो रहा है। अगर प्लस वैल्यू आती तो इंक्रीज हो रहा होता, माइनस वैल्यू आ रही है मतलब डिक्रीज हो रहा है। डिक्रीज कितना हो रहा है 4%, तो 4% जो है करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन में बोला है Mona and Sona together can finish a typing work in 18 days. Sona अकेली जो है वो कितने में कर लेगी 24 दिन में। आपको बताना है मोना अकेली कितने टाइम में कर लेगी। तो आपने देखा मोना प्लस सोना अगर साथ में मिलकर काम करे तो कितने दिन में काम कर रही है 18, और सोना अगर अकेले काम करे तो कितने दिन लग रहे हैं उसको 24। तो आपने देखा टोटल टाइम दोनों का गिवन है, टोटल वर्क निकाल लो। कैसे निकालेंगे 18 और 24 का एलसीएम कितना 72, फिर वन डे वर्क आ जाएगा आपका। वन डे वर्क कैसे निकालेंगे total work by total time कितना आ जाएगा 72 बाई 18 कितना 4, 72 बाई 24 कितना 3। मतलब मोना और सोना साथ में मिलके काम करे तो एक दिन में 4 काम कर देंगे, और सोना अगर अकेली काम करे तो एक दिन में 3 काम कर देगी।
सोना अगर एक दिन में 3 काम करती है और मोना और सोना साथ में मिलकर एक दिन में 4 काम करता है, तो मोना ने कितना काम किया होगा, 1। तो आपको बताना है कि मोना अकेली कितने दिन में काम करेगी। तो total work by one day work of Mona, एक दिन में मोना कितना काम करती है, 1, तो 72 काम करने में उसको कितने दिन लगेंगे, 72 दिन लग जाएंगे। आसान क्वेश्चन है। क्वेश्चन बोला पॉपुलेशन ऑफ अ टाउन इतनी है, कितनी, 80,000। तो आपको बताना है कि अगर एक साल में वो पहले साल में 8% डिक्रीज हो, सेकेंड ईयर में वो 5% इंक्रीज हो, तो 2 साल के अंत में जो पॉपुलेशन है वो आपकी कितनी हो जाएगी। देखो पहली बात तो आपने देखा कि अभी पॉपुलेशन कितनी है, 80,000। पहले साल में जो है 8% डिक्रीज होगी पॉपुलेशन। आपने देखा ये जो 80,000 वैल्यू है ये अपने आप में 100% है, इसमें से अगर मैं 8% डिक्रीज करूँ तो वैल्यू कितनी बचेगी, 92%। ठीक है, अब ये एक साल बाद की पॉपुलेशन है। फिर बोल रहा है कि सेकंड ईयर में जो है 5% पॉपुलेशन इंक्रीज हो रहा है, मतलब इसकी एक साल बाद की पॉपुलेशन जो है अपने आप में 100%, जिसमें 5% का इंक्रीमेंट हो गया, तो वैल्यू कितनी हो गई, 100% प्लस 5% यानी कि 105%। तो इसको सॉल्व कर लो। ठीक है, तो आपने इसको सॉल्व किया तो 77,280 आपकी पॉपुलेशन आ जाएगी 2 साल बाद। अब ये वाला क्वेश्चन है, आपको बोला है ABC एक राइट एंगल ट्रायंगल है, बना लो, और जिसमें एंगल बी जो है वो राइट एंगल है, मतलब एंगल बी जो है वो आपका कितना है, 90 डिग्री है। फिर आपको बोला है sine A cos C plus cos A sine C की वैल्यू बताओ। देखो एक चीज आपको पता है क्या, कि sine A cos C plus cos A sine C की जो वैल्यू होगी वो क्या होगी, साइन ए प्लस सी के इक्वल हो जाएगी। ठीक है ना, आपको पता है साइन ए प्लस बी का फॉर्मूला क्या होता था, sine A cos B plus cos B plus cos A sine B, मतलब साइन ए प्लस बी का फॉर्मूला क्या होता था, sine A cos B plus cos A sine B. तो sine A cos C plus cos A sine C का फॉर्मूला आपका क्या बनेगा, रिवर्स बन जाएगा साइन ए प्लस सी। आपने देखा एंगल बी अगर 90 डिग्री है, एंगल बी अगर 90 डिग्री है, sum of all angle of triangle कितना होता है, 180 डिग्री। तो एंगल ए और एंगल सी का जोड़ कितना बचा आपके पास, 90 डिग्री बचा। तो साइन ए प्लस सी यानी कि साइन 90 डिग्री, साइन 90 की वैल्यू कितनी होती है, 1 होती है। आसान क्वेश्चन है। क्वेश्चन में बोला है the pie chart जो है वो शो कर रहा है monthly expenditure made by a family under different head as the percentage of the total monthly income of the family. If the total monthly income of the family is 70,000, आपको बताना है कि कितनी अमाउंट बची अगर वो फूड और मेडिकल एक्सपेंडिचर कर लेता है, उसके बाद कितनी अमाउंट बचती है। आपने देखा फूड पे वो कितना खर्च रहा है, 28% अपनी टोटल इनकम का, मेडिकल पे कितना खर्च रहा है, 10%। तो आपने देखा कि वो फूड और मेडिकल पे टोटल मिला के कितना खर्च दे रहा है, 28% प्लस 10% कितना, 38%। ठीक है, परसेंटेज वाइज डिस्ट्रीब्यूशन है तो टोटल जो वैल्यू होती है परसेंटेज की वो कितनी होगी, 100% होगी। 100 में से 38% उसने खर्च दिया तो बचा कितना, 100 में से 38% घटा दो तो बचा कितना, 62%। या फिर आप बाकी सबको जोड़ सकते हो, entertainment, provident fund, house rent, child education, total जोड़ोगे इनको तभी आपका 62% वैल्यू आएगी। मतलब आपको बताना है कि 70,000 जो कि टोटल इनकम है इसका 62% कितना होगा। तो ये हो जाएगा 43400, ठीक है ना। मतलब ये अमाउंट बचती है फूड और मेडिकल एक्सपेंडिचर कर लेने के बाद। आपको बोला what was the percentage increase in the number of teak trees. Teak माने सागौन के जो पेड़ होते हैं उसमें आपको परसेंटेज इंक्रीज बताना है कितना हुआ, जो कि 2017 में कंपेयर टू किससे, 2016 से। तो आपने देखा 2016 में कितने थे, 25,000, 2017 में कितने हो गए, 35,000। कितने का इंक्रीमेंट हो गया, 10,000 का। कितनी वैल्यू पे, 25,000 पे, इंटू 100%। तो आपने देखा कि ये जो है 2 0 गई और 250 इसको 4 पे, यानी कि 40% जो है वो इंक्रीमेंट हो गया। क्वेश्चन बोला था country spend the same amount on money, same amount of money on. तो आपने देखा कोई दो परसेंटेज सेम देख लो, आपने देखा हॉकी का और गोल्फ का परसेंटेज सेम है, तो हॉकी एंड गोल्फ जो है वो बिल्कुल सही आंसर है। ये भी 10% है, ये भी आपका 10% है, ठीक है ना। बाकी 4, 6, 15, 30, 25 कोई मिले नहीं रहा आपस में। क्वेश्चन में बोला था difference between the number and the square root of the number is कितना, 2। तो आपने देखा नंबर आपने मान लिया ए और उसका जो स्क्वायर रूट है यानी कि अंडर रूट ए, दोनों का डिफरेंस जो है वो कितना है, 2। अब आप इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो, काफी सारे तरीके हैं। आप क्या करो, आप 2 को तो ले जाओ लेफ्ट हैंड साइड में और अंडर रूट ए को ले जाओ राइट हैंड साइड में, दोनों साइड स्क्वायर कर दो, उसके बाद भी सॉल्व हो जाएगा। यानी कि आप इसको पूरे प्रोसेस से भी सॉल्व कर सकते हैं, मतलब दोनों साइड स्क्वायर करके उसके बाद ये सॉल्व हो जाएगा बड़े आराम से। या फिर आप ऑप्शन से भी कर सकते हैं। देखो ए की वैल्यू अगर आप 1 रखो, ठीक है, नंबर आपको बताना है, नंबर माने ए की वैल्यू जो आपने माना है उसकी वैल्यू निकालनी है। ए की वैल्यू 1 रखोगे तो 1 माइनस 1 कितना हो जाएगा, 0। 2 रखोगे तो 2 माइनस रूट 2 हो जाएगा, जिसकी वैल्यू 2 के इक्वल हो नहीं सकती। 3 माइनस रूट 3 हो जाएगा अगर आपने ऑप्शन 3 पुट किया। फिर आपने ए की वैल्यू अगर 4 पुट की तो आपने देखा 4 माइनस अंडर रूट 4 यानी कि 4 माइनस 2 आपके पास कितना हो जाएगा, 2। तो ये वाला ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। देखो बाकी मैं सॉल्व करके भी दिखा देता हूँ पूरा, ठीक है। तो आपने देखा a square minus 5a, a square minus 4a minus a plus 4 equal to 0। तो आपने देखा ए अगर मैं कॉमन लूँ तो a minus 4 minus 1 अगर कॉमन लूँ तो यहाँ से भी a minus 4। तो दो फैक्टर बन गए, कौन कौन से, a minus 1, sorry एक second, minus a a square plus 4 minus 4 a और ए इधर जाके माइनस हो जाएगा, माइनस का 5a, तो 5 जो है यहाँ पे, एक सेकेंड इस क्वेश्चन में देखना पड़ेगा कुछ लोचा तो नहीं हो गया। A minus 2, a minus 2 का हमने स्क्वायर किया और रूट ए का भी स्क्वायर किया, तो रूट ए का स्क्वायर किया, ए आ गया, ए स्क्वायर, अच्छा नहीं, ए स्क्वायर प्लस 4 माइनस 4a, ठीक है जी। तो ए स्क्वायर, एक सेकेंड, ए स्क्वायर माइनस 5a plus 4 equal to 0। फिर आपने देखा कि minus b plus minus under root b square under root a square, तो 5 प्लस 3 और 5 माइनस 3 8 बाई 2 4, तो वैल्यू तो दोनों ही आ रही हैं इसको सॉल्व करके, ए स्क्वायर प्लस 4। चलो एक बार मैं इस क्वेश्चन को चेक कर लूँगा वैसे कि ए की वैल्यू 1 कैसे आ रही है, क्योंकि इसमें अगर हम ए की वैल्यू 1 रखेंगे तब तो पॉसिबल ही नहीं है, 1 माइनस 1 0 हो जाएगा, है ना। और a square plus 4 minus 4a, कुछ एक चीज़ है जो अभी पकड़ में नहीं आएगी क्योंकि अभी दिमाग ज़्यादा लगा हुआ है इसमें, गलती ढूंढने की कोशिश करेंगे तो मिलेगी नहीं। ए माइनस 4, देखिए गाइज इसका जो थोड़ा बहुत निकल सकता है ना वो यही हो रहा है कि यहाँ पे तो वैल्यू देखो यही आएगी, मतलब a minus 1 into a minus 4 की वैल्यू 0, यानी कि a की वैल्यू 1 और 4 दोनों पॉसिबल आ रही हैं। ये आ किस वजह से रही है ये चीज़ हमें समझना ज़रूरी है। देखो सबसे पहले तो आप लोगों ने देखा यहाँ पे क्या कि a minus under root a जिसकी वैल्यू कितनी है 2, ठीक है। तो आपको पता है कि हम 2 को लेफ्ट हैंड साइड में क्यों और अंडर रूट ए को राइट हैंड साइड में क्यों ले आए, क्योंकि अगर मैं रूट ए को किसी के साथ भी सॉल्व करूं, चाहे मैं ए के साथ सॉल्व करूं चाहे मैं 2 के साथ सॉल्व करूं, तो मुझे क्या है हमेशा रूट ए बचेगा मेरे पास। जैसे कैसे, अगर मैंने ए को रूट ए के साथ सॉल्व कर लिया मतलब दोनों साइड स्क्वायर कर दिया। तो आपने देखा यहाँ से क्या हो जाएगा, a square, under root a का स्क्वायर कितना हो जाएगा, ए हो जाएगा, 2 का स्क्वायर कितना हो जाएगा राइट हैंड साइड में 4, और यहाँ पे क्या बचेगा 2a under root a बचेगा। मतलब फिर भी आपके पास अंडर रूट बच रहा है। अब अंडर रूट से तो क्वेश्चन सॉल्व होने से रहा, मतलब आपको पहली चीज तो ये समझ आनी चाहिए क्या कि मैं रूट ए को एक साइड ले जाऊंगा और ए और 2 जो है वो दूसरी साइड चले जाएंगे। मतलब अगर रूट ए को मैं लेफ्ट हैंड साइड में सॉल्व कर रहा हूँ तो राइट हैंड साइड में मैं ए माइनस 2 को सॉल्व करूंगा, ठीक है ना। पहली चीज़ तो आपको ये समझनी है कि रूट ए को हमें कंप्लीटली डिफरेंट साइड लेके जाके सॉल्व करना है, क्योंकि अगर मैं रूट ए को 2 से भी सॉल्व करूँ, चाहे मैं उसको ए से सॉल्व करूँ, मेरे पास रूट फिर भी बचेगा, ठीक है। देखो यहाँ पे आपको एक चीज़ यहाँ पे देखनी है कि मैं a minus under root a, इसकी वैल्यू कितनी है 2, यहाँ से जो है आपकी वैल्यू जो है वो कितनी आ रही है, आपने क्या किया 2 को लेफ्ट हैंड साइड ले गए, रूट ए को राइट हैंड साइड ले गए। अब हमने इसका क्या किया था, स्क्वायर। स्क्वायर क्यों किया, ताकि हमारा जो है वो अंडर रूट हट जाए, ठीक है, अंडर रूट हट जाए, हमने क्या किया, स्क्वायर किया। अभी आप यहाँ पे एक चीज देख सकते हैं, देखो क्या आपने देखा a minus 2 under root a हमारे पास वैल्यू थी। अब यहाँ पे अगर मैं a की वैल्यू 1 रखूँ, अगर मैं यहाँ पे a की वैल्यू 1 रखूँ तो आपने देखा लेफ्ट हैंड साइड में क्या आया 1 माइनस 2, राइट हैंड साइड में क्या आया रूट 1, रूट 1 की वैल्यू कितनी 1, 1 माइनस 2 की वैल्यू कितनी माइनस 1। अब हुआ क्या है, जब हमने इसका स्क्वायर किया है ना, हमने इसका स्क्वायर किया तो left hand side right hand side दोनों साइड 1 आ गया। तो इसका मतलब ये पॉसिबल है कि जब मैंने यहाँ पे स्क्वायर किया अंडर रूट हटाने के लिए तो मेरी वैल्यू जो है ए की वैल्यू 1 भी आएगी, ठीक है। 4 तो वैल्यू है ही है, पर मेरी ए की वैल्यू 1 भी आएगी। क्यों? क्योंकि एक वैल्यू रखने पे ए की मेरा लेफ्ट हैंड साइड में -1, राइट हैंड साइड में 1 आ रहा था, तो जब मैंने दोनों साइड स्क्वायर कर दिया तो दोनों साइड मेरा 1 1 आ गया। तो उसकी वजह से क्या हो रहा है, ए की वैल्यू 1 भी आएगी। तो वही है कि जब आप इसको पूरे को सॉल्व कर ले, उसके बाद आपके पास ए की वैल्यू 2 आ गई, 1 और 4 दोनों, 1 और 4 दोनों ऑप्शन में है। तो आप सही कौन सी है निकालने के लिए क्या करें, जो सबसे पहले इक्वेशन हमने बनाई थी क्या, a minus under root a, जिसकी वैल्यू किसके इक्वल थी 2 के, तो हम इसमें पुट कर दें, a को एक बारी 1 पुट करके देख लें, दूसरी बार 4 पुट करके देख लें, 4 पुट करने पे आपका आंसर आ जाएगा, 1 पुट करोगे तो 0 आ जाएगा, जो कि पॉसिबल ही नहीं है, 1 माइनस 1 0 हो जाएगा, ठीक है ना। तो ये इस वजह से हुआ है कि स्क्वायर करने की वजह से हमारी a की वैल्यू 1 आ रही है। अदरवाइज a की वैल्यू अगर हम ना स्क्वायर करें और ऐसे ही रखें तो दोनों साइड जो है अनइक्वल वैल्यूज आएंगी, मतलब ए की वैल्यू तब भी पॉसिबल नहीं हो पाएगी, ठीक है। तो यही रीजन है जो इसकी वजह से ये मतलब वही है कि अंडर रूट को हम दूसरी साइड इसीलिए कि लेके गए, वो कहते हैं ना कि एक गंदी मछली सारे तालाब को गंदा कर देती है। तो रूट को सॉल्व करके अगर हम किसी के साथ रूट को सॉल्व करें तो रूट ही बचना है, फिर क्वेश्चन उतना ही कॉम्प्लिकेटेड है। तो रूट को एक साइड हम ले जाते हैं अंडर रूट को, और a minus 2 या जो भी अलग टर्म बचती है जिसको हम सॉल्व कर सकते हैं उसको हम एक साइड लिख लेते हैं। अब ये वाला क्वेश्चन है, आपने देखा कि अगर मैं डिवाइड कर दूं पूरी टर्म को a से, तो आपने देखा कि a square minus 4a plus 1, अगर मैं दोनों साइड a से डिवाइड कर दूं राइट हैंड साइड में तो 0 ही बचेगा, लेफ्ट हैंड साइड में क्या आएगा, a minus 4 plus 1 by a equal to 0 आ जाएगा। तो a plus 1 by a की वैल्यू आपके पास कितनी आ गई, 4 आ गई। अब आपने देखा यहाँ पे क्या क्या वैल्यू आपको डालनी है, a plus 1 by a आपको डालना है, ठीक है, साथ में क्या डालना है, a square plus 1 by a square. तो आपने देखा a plus 1 by a की वैल्यू कितनी, 4, a square plus 1 by a square की वैल्यू निकाल लो। आपको पता है a plus 1 by a की वैल्यू अगर p हो तो a square plus 1 by a square की वैल्यू कितनी होगी, p square minus 2। तो 4 का स्क्वायर कितना, 16 में से 2 गए कितना, 14, तो 14 और 4 कितना हो जाएगा आपके पास, 18 हो जाएगा। अभी वाला क्वेश्चन है, आपको पता है कि x minus 1 by x की वैल्यू अगर आपके पास a है तो x cube minus 1 by x cube की वैल्यू जो है वो आपके पास कितनी आ जाएगी, a cube plus 3a। तो a की वैल्यू आपको पता है कितनी है, 7/3, 7/3 का क्यूब कर दो, फिर 3 इंटू 7/3, तो आपने देखा 7/3 का आपने क्यूब किया तो आपने देखा कितना हो गया, 343, और 3 का आप क्यूब करोगे तो कितना आएगा, 27 प्लस 7 आ गया आपके पास। तो आपने देखा 27 को अगर मैं 7 से मल्टीप्लाई करूं तो मेरे पास जो वैल्यू है वो मेरे पास वैल्यू कितनी आ जाएगी, 7 7 जा 49 और 7 दूनी 14 और 1 15, तो 159 जो है मेरे पास वैल्यू आ जाएगी। ठीक है, तो 159 मेरे पास वैल्यू आ जाएगी और 159 को 343 में अब जोड़ दो आप, तो आपने देखा 7 दूनी 7 7 जा 49, अच्छा 189 होगा ना, तो 343 प्लस 189 बाई 27 हो जाएगा। ठीक है, 27 इंटू 7 दोबारा करते हैं, 7 7 जा 49, 4 4 हासिल गया, 7 दूनी 14, 4 14 और 4 18। ठीक है, मेरे को इसी में डाउट हो रहा था। ठीक है, तो आपके पास कितना आ गया, ये 532 बाई 27 आ चुका है आपके पास। और ये जो है 540 तो एग्जैक्टली जाता 27 पे, किस पे, 20 पे, तो 19 आएगा, तो सारे ऑप्शन में ही 19 है। तो आपने देखा 27 जो है 19 पे जा रहा है और 27 में से अगर मैं 8 घटाऊं तो मेरे पास क्या बचेगा, 19 ही बचेगा। तो 19 सही 19/27 जो है आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो 19 सही 19/27 जो है आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब ये वाला क्वेश्चन है, आपको बोला है average marks of 3 batches of 30 students. कितने स्टूडेंट है, एक बैच में 30 है, एक बैच में 50 है, एक बैच में 70 है, और उनका एवरेज कितना है, 30 स्टूडेंट जिस बैच में उनका एवरेज कितना है 55, 50 वालों का कितना है 70, और 70 वाले मतलब 70 स्टूडेंट जो हैं उनका एवरेज कितना है 70 मार्क्स। तो आपने देखा कि 30 स्टूडेंट का एवरेज मार्क्स कितना है 55, तो टोटल कितने हो जाएंगे 55 इंटू 30। फिर आपने देखा 50 स्टूडेंट का एवरेज कितना है 70, तो टोटल कितने हो जाएंगे 70 इंटू 50। 70 स्टूडेंट का एवरेज कितना है 70, तो टोटल कितना हो जाएगा 70 इंटू 70। अब डिवाइड कर दो total number of student, total number of student कितने हैं 150, 70 में अगर मैं 30 जोड़ूँ, 100 में 50 जोड़ूँ, 150 हो जाएगा। तो आपने देखा पहले तो मैं 0 काट सकता हूँ और एक में से कॉमन लेके, उसके बाद आपने देखा कि यहाँ पे आ जाएगा 165 और यहाँ पे कितना आएगा आपके पास 350 और यहाँ पे कितना आ जाएगा आपके पास 490 डिवाइड बाय 15। ठीक है जी। तो आपने देखा कि अब मैं इसको सॉल्व कर सकता हूँ फर्दर, ये आ जाएगा 1005 आ जाएगा बाय 15, तो ये फर्दर भी जाएगा 6 7 67 पे जाएगा, मतलब एवरेज मार्क्स आ गया। जब सारे स्टूडेंट्स का लिया हमने तो कितना आ जाएगा आपके पास 67 आ जाएगा एवरेज मार्क्स। अब ये नंबर आपको देखना है कौन सा ऑप्शन ऐसा है जो डिविजिबल बाय 11 हो। ठीक है, तो पहला ही ऑप्शन आपको बोल्ड भी दिख रहा है तो यही है करेक्ट। आपने देखा कि सम ऑफ ऑड डिजिट किया, 2 + 1 + 1 कितना हो गया 4, 4 में से अगर मैं 15 घटाऊँ तो मेरे पास कितना आएगा 11, माइनस का है चाहे, पर ये ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, 11 का मल्टीपल आ रहा है आपके पास। क्वेश्चन बोला compute the compound interest on 8400 for 1.5 year at 12% rate compounded half yearly. अब आपने देखा 12% जो रेट है वो पर एनम, मतलब पूरे साल का रेट जो है वो कितना है 12%, तो हाफ ईयरली यानी आधे साल का रेट कितना हो जाएगा 6% हो जाएगा। तो आपने देखा कंपाउंड इंटरेस्ट कितना होगा, आपने देखा 8400 जो है वो आपके पास क्या है प्रिंसिपल। तो आपने देखा पहले साल, अब आपको पता है कि आपको निकालना क्या है, आपको निकालना है कंपाउंड इंटरेस्ट। कंपाउंड इंटरेस्ट होता क्या है, कंपाउंड इंटरेस्ट होता है कि प्रिंसिपल पे तो ब्याज आएगा आएगा, साथ में ब्याज पे ब्याज आएगा। तो आपने देखा पहले साल किस पे ब्याज आएगा, खाली प्रिंसिपल पे, क्योंकि तब तक तो कुछ ब्याज होता ही नहीं है। तो पहले साल आपने देखा ब्याज किस पे आएगा, प्रिंसिपल पे, तो 8400 का 6% जो कि वैल्यू आपकी कितनी आ जाएगी 504। तो पहले साल का ब्याज कितना हो गया, यानी कि पहले 6 महीने का, सॉरी पहले 6 महीने का आपको बोला है ना कि 1.5 साल का आपको ब्याज बताना है, यानी कि 1 ईयर एंड 6 मंथ, यानी कि 6th month का 3 बार आपको ब्याज बताना है, क्योंकि कंपाउंडेड हाफ ईयरली आपसे पूछा है। हाफ ईयरली का मतलब क्या हुआ कि आप 6-6 महीने करके आप ब्याज बता सकते हैं कि 6-6 महीने करके आपको ब्याज कंप्यूट करना है। तो 6-6 महीने करके कितनी बार आपको ब्याज कंप्यूट करना पड़ेगा, 3 बार करना पड़ेगा आपको, क्योंकि 3 बार अगर 6 महीने 6 महीने 6 महीने करेंगे तभी 1.5 साल यानी कि 1 साल 6 महीने का आपका ब्याज आएगा। तो आपने देखा 6 साल का जो रेट है वो कितना है 6% है, तो 8400 अगर प्रिंसिपल है, रेट ऑफ इंटरेस्ट 6% है, तो 8400 का 6% कितना हो जाएगा 504, मतलब 504 जो है पहले 6 महीने का ब्याज है। फिर अगले 6 महीने का ब्याज कितना, 504 तो होगा होगा प्रिंसिपल पे ब्याज, साथ में ये जो ब्याज है 504 इसका 6% निकाल लो, तो 504 का अगर आप 6% निकालोगे कितना आ जाएगा 30.24। फिर दोबारा तीसरा जो छठा मंथ है, मतलब तीसरा जो 6 मंथ की बात हो रही है, तीसरे 6 मंथ की, तो उसमें जो प्रिंसिपल पे ब्याज आएगा वो कितना आएगा 504। फिर ये जो दो ब्याज है इसका 6% आपको लेना है, जिसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी 60.48। फिर ये 30.24 है, इसका ब्याज आपके पास कितना आ जाएगा 6%, अगर आप इसका निकालोगे तो ये आ जाएगा 1.8144।
अब इसको कैलकुलेट कर लो, इसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी 160.5, 1604.5। ये आपका कंपाउंड इंटरेस्ट आ गया 1.5 साल का, 6-6 महीने करके, यानी कि हाफ ईयरली करके, ठीक है। क्वेश्चन में आपको बोला है दो ट्रायंगल है वो आपस में सिमिलर है एक दूसरे से, तो आपको पता है जब दो ट्रायंगल है सिमिलर है आपस में, मतलब ट्रायंगल ABC जो है वो सिमिलर है ट्रायंगल किसके, PQR के। तो आपने देखा कि AB by PQ जो है आपका BC by QR और AC by PR के इक्वल हो जाएगा, मतलब साइड जो है आपस में प्रोपोर्शन में हो जाएंगी। तो आपने देखा BC जो साइड है उसकी लेंथ कितनी 5 सेंटीमीटर, QR जो साइड है उसकी लेंथ कितनी 12.5 सेंटीमीटर। आपको निकालना क्या है AB, और आपको PQ भी पता है, तो क्वेश्चन तो आसान हो गया, ठीक है। 2 पे गया ये 2.5 पे गया, तो AB की लेंथ जो है वो आपकी कितनी हो जाएगी 2.5 सेंटीमीटर आ जाएगी। अब ये वाला क्वेश्चन है x ratio y की वैल्यू आपको गिवन है कितनी 1:2, ठीक है। तो आप क्वेश्चन को सॉल्व कर लो, x की जगह 1 डाल दो, y की जगह आप 2 डाल दो, तो आपने देखा 2 + 8 10, 1 + 8 9, 10/9 कितना हो जाएगा 10:9। ये करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन बोला स्पीड ऑफ the train, आपको स्पीड ऑफ ट्रेन गिवन है, आपको डिस्टेंस बताना है कि 11 सेकंड में कितना कवर कर जाएगी। डिस्टेंस जो है ऑप्शन में मीटर में गिवन है और टाइम जो है सेकंड में गिवन है, तो स्पीड जो है वो आपको किलोमीटर पर आवर में गिवन है। तो सबसे पहले तो उसको मीटर पर सेकंड में चेंज कर लो। मीटर पर सेकंड में चेंज करने के लिए आपको 5/18 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो आपने देखा ही गया 6 पे, तो 30 मीटर पर सेकंड स्पीड आ गई ट्रेन की, मतलब एक सेकंड में जो है वो 30 मीटर जाती है। तो आपने देखा 11 सेकंड में वो कितना जाएगी, आपने देखा 11 सेकंड में वो कितना जाएगी, 11 सेकंड में 330 मीटर चली जाएगी, ठीक है ना। क्वेश्चन बोला the base of a 12 metre high wooden solid cone has a circumference इतनी, मतलब एक कोन है जिसके बेस का सर्कमफ्रेंस जो है वो कितना है 44 सेंटीमीटर, मतलब 2 पाई आर की वैल्यू कितनी है 44 सेंटीमीटर। तो आपने देखा कि रेडियस की वैल्यू कितनी हो जाएगी 44 बाई 2 पाई, पाई की वैल्यू कितनी है 22/7। तो आपने देखा कि ये तो गया, रेडियस जो है आपके पास कितनी आ गई 7 सेंटीमीटर। आपको उसका वॉल्यूम बताना है। वॉल्यूम ऑफ कोन क्या होता है 1/3 पाई, पाई की वैल्यू कितनी 22/7, आर स्क्वायर, are कितना है आपके पास 7 × 7, एच, एच कितना, हाइट कितना 12, ठीक है। आपको बोला है कि base of a 12 metre high wooden solid cone, तो आपने देखा कि 3 जो है इसको 4 पे काटेगा, मतलब हाइट आपके पास गिवन है कि हाई मतलब सॉलिड कोन जो है वो इतना मीटर हाई है, मतलब हाइट जो है वो उसकी 12 मीटर है, ठीक है ना। तो आपने देखा कि 12 × 28, सॉरी 22 × 28 कितना हो जाएगा, 22 × 28 हो जाएगा आपके पास 616, 616 centimetre cube is the correct answer, ठीक है।
अब ये वाला क्वेश्चन है, क्वेश्चन में आपको बोला है एक मैन है जो कि पूरा काम कंप्लीट करने में कितने दिन लेता है, 16 दिन लेता है। मतलब किसी प्रोजेक्ट को अगर मैन कंप्लीट करेगा तो 16 दिन में कंप्लीट कर देगा, और अगर विमेन उसी प्रोजेक्ट को कंप्लीट करेगी तो 12 दिन में कर देगी। तो आपको मैन और विमेन का क्या गिवन है, टोटल टाइम गिवन है। दोनों का एलसीएम लेंगे, 16 और 12 कितना, एलसीएम कितना आ जाएगा 48। ये आपके पास टोटल वर्क आ गया। अब वन डे वर्क आप निकाल सकते हैं कैसे, total work by total time, 48/16 किया 3, 48/12 किया कितना आ गया 4। मतलब मैन जो है एक दिन में 3 काम करता है, वुमेन जो है एक दिन में 4 काम करती है। तो आपको बोला है they started the work together, उन्होंने इस काम साथ में शुरू किया पर वो अल्टरनेट डेज पे काम कर रहे हैं, ठीक है। They started the work together on alternate days, यानी कि क्या कि एक दिन मैन काम करेगा, दूसरे दिन वुमेन, फिर मैन, फिर वुमेन। और क्वेश्चन में आपको क्या गिवन है, क्वेश्चन में आपको गिवन है कि पहले दिन जो है वो मैन काम कर रहा है, ठीक है। मतलब ऐसे होगा कि एक दिन मैन ने काम किया, फिर वुमेन ने, फिर मैन ने, फिर वुमेन ने, ऐसे ऐसे काम चलता चला जाएगा। तो आपने देखा अगर एक दिन मैन ने काम किया, मैन जो है एक दिन में कितना काम करता है 3, दूसरे दिन वुमेन ने काम किया, वुमेन जो है एक दिन में कितना काम करती है 7, तो पहले 2 दिन में जो है वो 7 काम हो जाएगा, ठीक है। आपने देखा पहले 2 दिन में जो है वो 7 काम हो जाएगा। अब आपने देखा कि अगर मैं मल्टीप्लाई कर दूं इस काम को, मतलब ये वर्क है, ये लग रहा है नंबर ऑफ डेज, ठीक है। तो आपने देखा 7 काम को करने में कितने दिन लगे, 2 दिन लगे। तो आपने देखा 48 से नीचे नंबर जो 7 का मल्टीपल हो वो क्या है, 42। तो आपने देखा कि 42 बनाने के लिए मुझे यहाँ 6 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो मुझे यहाँ भी 6 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो आपने देखा 7 काम को करने में अगर 2 दिन लगे तो 42 काम को करने में कितने दिन लगेंगे, 12 दिन। और काम करना कितना है अभी 48, तो 42 काम हो गया कितने दिन में, 12 दिन में। अब 12 दिन यानी कि even number of days, even number of days कौन काम कर रहा है, वुमेन, और ऑड नंबर ऑफ डेज कौन काम कर रहा है, मैन। मतलब आपने देखा 12 दिन काम हो गया, यानी कि इवन नंबर ऑफ दिन काम हो गया। अब 13वें दिन काम होना है, 13वें दिन money odd number of day, तो 13वें दिन काम कौन करेगा, मैन। तो आपने देखा एक दिन और अगर मैं जोड़ूं तो एक दिन में मैन कितना काम करता है, 3, तो मतलब 45 काम हो गया कितने दिन में, 13 दिन में। अब काम करना कितना है, आपको पता है काम जो है वो कितना होना है, 48 होना है, मतलब अभी भी 3 काम बचता है। 13 दिन काम हो गया। अब 14वें दिन कौन काम करेगा, विमेन। विमेन जो है एक दिन में 4 काम करती है। आपने देखा विमेन जो है एक दिन में 4 काम करती है, तो एक काम करने में कितना लगेगा टाइम उसको, 1/4 दिन, और 3 काम, अब 45 के बाद 48 हमें काम करना है, तो 3 काम अभी हम करना है, तो 3 काम को करने में उसको कितने दिन लगेंगे, 3/4 दिन, मतलब 13 दिन में 3/4 दिन अगर मैं ऐड करूं तो मेरा 45 प्लस 3 48 काम हो जाएगा। तो 13 सही 3/4 दिन में काम कंप्लीट हो जाएगा। और आपको बोला है ऑप्शन में कि ऐसा कुछ नहीं है, आपको पूरा फ्रैक्शन बताना है। तो 13 चौक 52 और 3 55, 55/4 दिन में काम कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है ना। अब ये वाला क्वेश्चन आपको बोला find the area of the triangle जिसकी साइड जो है वो 5 12 13 आपको गिवन है। अब आपको पता है 5 12 13 एक साइड का सीरीज है जो कि एक ट्रिपलेट को फॉलो करता है। आपको पता है 5 12 13 अगर ट्रिपलेट को फॉलो कर रहा है तो मतलब 5 12 13 जो साइड्स हैं ये मिला के क्या बनेगा, राइट एंगल ट्रायंगल बनेगा। राइट एंगल ट्रायंगल में क्या होता है, एरिया ऑफ ट्रायंगल का formula half into base into height. अब बेस और हाइट जो है छोटी दो साइड्स होती हैं, तो बड़ी साइड जो होती है वो तो हाइपोटेन्यूज होती है, और बेस और हाइट मतलब बेस और परपेंडिकुलर जो होती है वो छोटी दोनों साइड्स होती हैं। जो बिगेस्ट साइड, जो लार्जेस्ट साइड या जो ग्रेटेस्ट साइड होती है वो क्या होती है, हाइपोटेन्यूज होती है। तो ग्रेटेस्ट हमने देख ली कितनी, 13, तो बची दोनों कौन सी, 5 और 12। अब ये बेस और परपेंडिकुलर होंगी, हमें मतलब नहीं कि कौन सी क्या हो, तो हमें दोनों को मल्टीप्लाई करना है, चाहे बेस को परपेंडिकुलर से करो चाहे परपेंडिकुलर को बेस से करो, उससे मतलब नहीं है, ठीक है। अब आपको एक चीज पता होगी क्या कि tan A into tan B equal to 1 होता है अगर A plus B की वैल्यू कितनी हो, 90। आपने देखा 48 प्लस 42 कितना, 90, तो tan 48 into tan 42 कितना हो जाएगा, 1 हो जाएगा। फिर आपने देखा 23 प्लस 67 कितना हो जाएगा, 90, तो tan 23 tan 67 कितना हो जाएगा, 1, 1 इंटू 1 कितना, 1। एक और तरीका है कैसे, आपको पता है tan 42 जो है वो किसके इक्वल होगा, cot 48 के। cot 48 की वैल्यू कितनी होती है, 1 बाई tan 48, तो tan 48 से tan 48, similarly tan 23 से tan 67 भी ऐसी जाएगा। क्वेश्चन बोला है Rohan scored 70 and 75 marks in first two test, मतलब एक टेस्ट में उसने 70 स्कोर किया, एक में 75 स्कोर किया। आपको बताना है कि वो कितना मार्क्स स्कोर करे तीसरे टेस्ट में ताकि उनका तीनों का एवरेज जो है वो कितना आ जाए, 70 आ जाए। आपने देखा एक वैल्यू तो 70 ही है, मतलब एक टेस्ट में जो मार्क्स है वो कितने हैं, 70, एक में कितने हैं, 75। आपको बताना है कि तीसरे टेस्ट में कितने मार्क्स आए ताकि उसका टोटल जो एवरेज है वो 70 हो जाए। आपने देखा एक में तो 70 ही है, एक में 70 से 5 ज्यादा है, तो अगर हमें कंपनसेट करना है तो मुझे तीसरे टेस्ट में 5 मार्क्स कम लाने होंगे, यानी कि 65 मार्क्स लाने होंगे। अब इन तीनों का एवरेज जो है 70 हो जाएगा, मतलब 65 और 75 को अगर मैं जोड़ूं 140 प्लस 70 अगर मैं करूं 210 बाई 30 करूंगा, सॉरी 210 बाई 3 करूंगा, मतलब नंबर ऑफ टेस्ट को अगर मैं डिवाइड करूंगा, कितने नंबर ऑफ टेस्ट, 3 है ना, तो डिवाइड करूंगा तो मेरी वैल्यू कितनी आ जाएगी, 70, मतलब मेरा एवरेज कितना आ जाएगा, 70। तो आपको कुछ नहीं करना, आपने देखा एक में कितने मार्क्स हैं, 70, एवरेज कितना चाहिए, 70। तो आपने देखा दूसरे में कितने मार्क्स है, 75, मतलब 5 ज़्यादा है 70 से। तो तीसरे टेस्ट में क्या करो आप, जितने ज़्यादा है उतने कम मार्क्स कर दो आप। तो आपने देखा कि जितने ज़्यादा है, कितने ज़्यादा थे, 5, 5 मार्क्स कम कर दिया तो 70 में से 5 गए कितने, 65, मतलब तीसरे टेस्ट में 65 मार्क्स चाहिए आपको। क्वेश्चन में बोला है हर्ष ने एक स्कूटर परचेज किया, कितने का, 48,000 का।
हर्ष ने एक स्कूटर परचेज किया कितने का, 48,000 का। उसने उसको कितने में बेच दिया, 15% के लॉस पे। मतलब हर्ष का जो सेलिंग प्राइस आया, आपको पता है सेलिंग प्राइस क्या होता है, cost price into 100 minus loss percentage by 100, ठीक है। या फिर ऐसा बोल सकते हैं क्या कि हर्ष ने स्कूटर कितने में खरीदा, 48,000 में। अब उसने उस स्कूटर को 15% लॉस पे बेचा। आपने देखा 48,000 की खुद की वैल्यू 100%, जिसमें 15% का नुकसान हो गया, तो 100% वैल्यू में 15% का नुकसान यानी कि 15% वैल्यू कम हो गई, तो वैल्यू बची कितनी, 85%। 48,000 का 85%। अब इतने पैसों से उसने एक और स्कूटर परचेज किया, तो ये जो अनदर स्कूटर है, अनदर स्कूटर का कॉस्ट प्राइस आ गया। अब इसने क्या किया, इससे इतने पैसों से, मतलब ये जो कॉस्ट प्राइस है, इतने पैसों से एक और स्कूटर खरीदा और उसको बेचा कितने पे, 22.5% के प्रॉफिट पे। मतलब इसकी खुद की वैल्यू कितनी हो गई, 100%, प्रॉफिट कमाया 22.5%, यानी कि कितनी वैल्यू पे बेचा, 122.5% वैल्यू पे, ठीक है। एक तरीका तो ये है। अब दूसरा तरीका देखो, मैं आपको सबसे सिंपल तरीका बताता हूँ इसका। इसमें भी हम इसको नेट इफेक्ट से सॉल्व कर सकते हैं। कैसे? आपने देखा स्कूटर की कुछ कॉस्ट रही, ठीक है, स्कूटर की कुछ कॉस्ट रही, हमें नहीं पता क्या थी, ठीक है। पहले उस पर लॉस हुआ कितने का, 15% का, मतलब पहले जो है वैल्यू डिक्रीज हो गई कितनी, 15%, ठीक है ना। फिर उसी वैल्यू से, मतलब 15% डिक्रीज होने से जो वैल्यू बनी उसी वैल्यू से हमने एक और चीज खरीदी और उसको बेचा कितने पे, 22.5% के प्रॉफिट पे। मतलब इनिशियल जो वैल्यू थी उस पे पहले 15% का डिक्रीमेंट हुआ, फिर उसी वैल्यू पे 22.5% का इंक्रीमेंट हुआ, तो नेट चेंज क्या होएगा, x minus y minus x y by 100, ठीक है। तो आपने देखा इसको सॉल्व करके कितना आ जाएगा, 7.5। 7.5 में से अब मुझे घटाना है, ठीक है, तो 7.5 में से अगर मैं घटाऊंगा 3.375 आ जाएगा इसको सॉल्व करके। तो आपने देखा 0.125 और 4। अब ये पॉजिटिव में है मतलब प्रॉफिट, क्योंकि लॉस हमने नेगेटिव में लिया, प्रॉफिट हमने पॉजिटिव में लिया, तो पॉजिटिव में आंसर आ रहा है, मतलब प्रॉफिट हुआ कितने का, 4.215%, ठीक है। और अगर इससे सॉल्व करना था तो आपकी यहाँ पे जो वैल्यू आती, फिर आप देखते क्या, मान लो यहाँ पे कुछ भी वैल्यू आपकी आ जाती, फिर आप देखते कि 48,000 से कितना इंक्रीमेंट हो गया टोटल, तो इंक्रीमेंट लिखते हैं, डिवाइड करते 48,000 से इंटू 100%, तो आपका प्रॉफिट परसेंटेज आ जाता नेट। तो ये थोड़ा मुश्किल है, ये वाला तरीका बिल्कुल आसान है। अब मार्क प्राइस इतना है, दो सक्सेसिव डिस्काउंट दिए हैं, ठीक है। सेलिंग प्राइस आपको बताना है, ये क्वेश्चन आप खुद करना क्योंकि मैं आपको 3 सक्सेसिव डिस्काउंट वाला वो बता दूंगा।
ये आप खुद से कर लेना। मार्क प्राइस गिवन है, 2 डिस्काउंट गिवन है, मैं 3 डिस्काउंट वाला आपको आगे करा दूंगा इसी वीडियो में। तो इसका सेलिंग प्राइस आपको बताना find the sum of the money जिसको इंक्रीज किया 15%, तब जो है आपकी वैल्यू कितनी बन गई 19,320। तो आपने मान लिया कि सम ऑफ मनी आपने एस मान लिया, ठीक है, 100% सम ऑफ मनी की खुद की वैल्यू थी जिस पे 15% का इंक्रीमेंट हो गया तो वैल्यू कितनी हो गई 115%। मतलब सम ऑफ मनी का 115% जो है उसकी वैल्यू आपको कितनी गिवन है 19,320। तो ये कितना हो गया 23, ये कितना हो गया 20, और 23 जो है इसको कितने पे काटेगा, ठीक है जी, 840 पे काट देगा 23 इसको। तो आपने देखा कि 840 को अगर मैं 20 से मल्टीप्लाई करूं तो सम ऑफ मनी मेरे पास कितना आ जाएगा 16,800। ये हमारा करेक्ट आंसर, ठीक है ना। मतलब सम ऑफ मनी कुछ था, आपने एस मान लिया, उसको 15% इंक्रीज किया गया तो सम ऑफ मनी की खुद की वैल्यू 100%, 15% का इंक्रीमेंट हो गया तो कितना हो गया 115%। तो सम ऑफ मनी का 115% जो है उसकी वैल्यू कितनी की बना है 19,320। सम ऑफ मनी आप निकाल लो। क्वेश्चन में बोला है after 2 successive discount shirt को जो है 480 पे बेचा गया, आपको उसका ओरिजिनल प्राइस यानी कि मार्क प्राइस आपको उसका बताना है, ठीक है। What was कीमत बताइए, तो मार्क प्राइस बताना है, ठीक है। तो आपने देखा मार्क प्राइस कुछ था, ये अपने आप में 100%, इस पे पहले 75% की छूट दी गई, तो आपने देखा 100% वैल्यू थी, 75% की छूट यानी 75% का डिफरेंस, सॉरी 75% की छूट यानी कि 75% का डिस्काउंट दे दिया, तो वैल्यू कितनी रह गई। सॉरी मैं अगेन रिपीट कर रहा हूँ इस चीज़ को, दोबारा सुनिएगा। क्या मार्क प्राइस आपने MP मान लिया, ठीक है, तो पहले जो डिस्काउंट दिया गया 25% दिया, फिर 10% डिस्काउंट दिया आपको, तो आपने देखा मार्क प्राइस की खुद की वैल्यू 100%, जिस पे 25% की छूट दे दी यानी कि 25% का डिस्काउंट दे दिया, तो वैल्यू कितनी बची 100% माइनस 25%, तो बचा कितना 75%। उसके बाद फिर जो वैल्यू बची इस पे भी 10% की छूट दे दी, तो 100% इसकी खुद की वैल्यू 10% की छूट दे दी, तो वैल्यू बची कितनी 90%। इसकी जो वैल्यू आपको कितनी गिवन है 480। तो इसको आप सॉल्व करोगे तो मार्क प्राइस की आपके पास वैल्यू आ जाएगी कितनी, कर लेते हैं 3, ये गया 4 पे, 3 इसको कितने पे काट रहा है 160 पे, ठीक है। और फिर आपने देखा कि मार्क प्राइस जो है वो कितना हो जाएगा 6400 बाय 9, तो आपने देखा 7 1 1.1111 हो जाएगा, तो ये जो है आपकी वैल्यू कितनी आ जाएगी 711 आ जाएगी, पॉइंटों में आ रही है।
तो यही आंसर आ जाएगा 711.111, 711.11। क्वेश्चन में बोला the mean of 3 number is same as the mean of the number b by 3, c by 3 and x। तो आपको पता है मीन क्या होता है, आपने देखा 1 by 3 plus b plus c, इसका मीन अगर निकालेंगे तो डिवाइड कर देंगे 3 से, क्योंकि 3 नंबर है, ठीक है, डिवाइड कर देंगे 3 से, तो फिर b by 3, c by 3 और x number है इसका भी मीन, तो इन दोनों के मीन आपस में इक्वल है, तो आपने दोनों को इक्वल पुट कर दिया। आपने देखा 3 से 3 गया, तो अब जो है आपके पास कितना बचा, आपने देखा x की वैल्यू जो है वो कितनी आ जाएगी, a by 3 plus b minus b by 3 plus c minus c by 3। तो आपने देखा a और यहाँ पे कितना हो जाएगा आपके पास, b minus b by 3 कितना 2b by 3, c minus c by 3 कितना 2c by 3, इसकी वैल्यू जो है x के इक्वल आ जाएगी। तो 3x की वैल्यू आपसे पूछी है, तो 3x की वैल्यू कितनी हुई, a plus 2b plus 2c, ठीक है। क्वेश्चन बोला in a class the ratio of the number of boys and girls इतना है, 30% and 20% of the girls pass the exam. आपको बताना है find the percentage of student who pass the exam. आपने देखा बॉयज कितने पास हुए 30%, आपने देखा गर्ल्स कितनी पास हुई 25%, सॉरी 20% है, एक मिनट, ठीक है। देखो इसमें ऑप्शन भी दो एलिमिनेट होंगे, देखो कैसे करेंगे, देखो ध्यान देना। आपने क्वेश्चन में देखा क्लास है एक जिसमें बॉयज और गर्ल्स का आपको रेशियो गिवन है, आपको बोला है 30% जो है बॉयज पास हुए हैं, गर्ल्स जो है कितनी पास हुई है 20%। आपको बताना है कि टोटल स्टूडेंट्स बताऊं जो पास हुए हैं, कितने परसेंटेज टोटल स्टूडेंट जो है वो पास हुआ है। तो आपने देखा कि नंबर ऑफ बॉयज और नंबर ऑफ गर्ल्स का आपको रेशियो कितना गिवन है, 11:9, ठीक है। तो आपने देखा बॉयज का परसेंटेज, पासिंग परसेंटेज अलग लिख लिया, गर्ल्स का पासिंग परसेंटेज आपने अलग लिख लिया। तो आपने देखा बॉयज़ कितने पास हुए हैं 30%, गर्ल्स कितनी पास हुई हैं 20%, और बॉयज़ और गर्ल्स को मिला के जो टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स बनते हैं वो बताने हैं आपको कि वो कितने परसेंट पास हुए हैं, मतलब बीच की वैल्यू आपको बतानी है। अब आपको पता है जो बीच की वैल्यू है ये 20 से बड़ी होगी और 30 से छोटी होगी, तो आपने देखा 20 से बड़ी होनी चाहिए, 20 नहीं होनी चाहिए, और 30 से छोटी होनी चाहिए। तो मतलब 24.5 या 25.5 जो है ऑप्शन सही हो सकता है। देखो कौन सा सही है। आपने देखा कि 30 और 20 का डिफरेंस कितना 10, 10 को 11:9 में डिवाइड कर दो, तो आपने देखा 11 और 9 का टोटल करूं तो कितना आएगा 20, 20 की वैल्यू कितनी हो गई 10, 1 की वैल्यू कितनी हो गई 0.5, एक की वैल्यू 0.5 तो 11 की वैल्यू कितनी हो जाएगी 5.5 और 9 की वैल्यू कितनी हो जाएगी 4.5। तो आपने देखा 9 की वैल्यू कितनी हो गई 4.5, 11 की वैल्यू कितनी हो गई 5.5। तो 20 में अगर मैं 5.5 जोड़ूंगा तो मेरी वैल्यू कितनी हो जाएगी 25.5%। यानी कि 30 की वैल्यू में भी अगर मैं 4.5 घटाता तो मेरी वैल्यू कितनी हो जाती 25.5%। करेक्ट आंसर है। तो ये जो है परसेंटेज ऑफ स्टूडेंट्स आपके पास आ गया जिन बच्चों ने एग्जाम क्लियर किए। स्टूडेंट्स में बॉयज और गर्ल्स दोनों आ गए। तो एलिगेशन लगाने का तरीका क्या है कि बॉयज और गर्ल्स जब अलग अलग आप बात कर रहे हो तो उनको अलग अलग लिखो, और जब बॉयज और गर्ल्स को मिला के स्टूडेंट्स की बात हो रही है कि स्टूडेंट्स कितने परसेंट पास हुए हैं तो वो बीच में लिखा जाएगा। क्वेश्चन में बोला if the ratio of the volume of two cone, volume of cone का आपको रेशियो गिवन है, आपको उनकी रेडी का रेशियो गिवन है, हाइट का आपको रेशियो बताना है। तो आपने देखा वॉल्यूम बाय 1 मतलब वॉल्यूम ऑफ 1 यानी कि volume of first cone by volume of second cone अगर आप करो तो आपको पता है कि वॉल्यूम ऑफ कोन क्या होता है 1/3 पाई। तो 1/3 पाई से 1/3 पाई गया, तो वॉल्यूम ऑफ फर्स्ट कोन और वॉल्यूम ऑफ सेकंड कोन का जो रेशियो होगा वो किसके इक्वल होगा, radius of first by radius of second का square into height of first और हाइट ऑफ सेकंड का स्क्वायर। तो आपने देखा कि दोनों कोन के वॉल्यूम का रेशियो क्या है 11/16, तो इसकी वैल्यू कितनी आ गई 11/16, और रेडियस का क्या है 3/4, तो 3/4 का स्क्वायर कितना हो जाएगा आपके पास 9/16। तो आपने देखा 16 से 16 जाएगा, height of first cone by height of second cone की जो वैल्यू आएगी वो कितनी आ जाएगी 11:9 आ जाएगी आपके पास। आपको बोला the number is divisible by, देखो आपको 3 का डिविजिबिलिटी रूल पता होता है क्या, sum of all digit of the number must be divisible by 3। तो आपने देखा 2 और 1 3, 4 और 3 7 और 2 9, 5 और 1 6, तो ये नंबर 3 पे तो जा ही रहा है, ठीक है, तो 3 पे जा रहा है तो एक ही ऑप्शन सही हो सकता है कि 3 पे जा रहा है। 13, 17 और 7 का तो वैसे भी डिविजिबिलिटी रूल नहीं पता होता, आपको डिवाइड करके चेक करना पता है, मतलब या तो आप डिविजिबिलिटी रूल इसका बना सकते हो 13, 17, 7 का, या फिर आप डिवाइड करके चेक कर सकते हो, है ना। नंबर ज़्यादा बड़ा है तो डिविजिबिलिटी रूल बनाने में भी दिक्कत होगी। क्वेश्चन में बोला है the ratio of the donor of blood group O, blood group O के कितने डोनर है 80 degree to the average of the donor of the group A and AB। तो आपने देखा ए ग्रुप कितना 90 डिग्री, AB group कितना 70 डिग्री, इसका एवरेज कितना हो जाएगा 80 डिग्री। तो 80 डिग्री का रेशो बताना है, 80 डिग्री के साथ तो 1:1 हो जाएगा।
क्वेश्चन बोला 35% of the student in coaching centre R are female. तो आपने देखा टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट कितने हैं, 300। टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट जो है कोचिंग सेंटर are में कितने हैं, 300, जिसमें से 35% जो है वो क्या है, फीमेल्स। तो आपने देखा 300 का 35% कितना हो गया, 105। ठीक है, तो 300 का 35% कितना हो गया, 105। अब आपको बोला कि 20% of the female student, मतलब ये जो फीमेल स्टूडेंट है 105, इसका जो 20% है वो स्कूल एम से है। तो आपने देखा 105 का 20% कितना हो जाएगा, तो 105 का 1/5, यानी कि 105 का 20% यानी 105 का 1/5 यानी 21। तो 21 फीमेल्स ऐसी हैं जो स्कूल एम से हैं। ठीक है, आपको बताना है what is the number of male student from school M who have enrolled with coaching centre R. तो आपने देखा कोचिंग सेंटर are में टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट कितने हैं, 300। फिर आपको बोला है percentage of student who have enrolled in the given coaching centre from different school. तो आपने देखा आर कोचिंग सेंटर में जो एम स्कूल से बच्चे हैं वो कितने हैं, 34% है। तो आर स्कूल मतलब आर कोचिंग सेंटर में टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट कितने हैं, 300, जिसका 34% जो है वो एम स्कूल से है। तो आपने देखा 300 का 34% यानी कि 102। तो 102 बच्चे ऐसे हैं, 102 बच्चे यानी कि जिसमें गर्ल्स भी आ गए, जिसमें बॉयज भी आ गए, ठीक है ना। तो आपने देखा कि फीमेल भी आ गया और मेल स्टूडेंट भी आ गया। तो फीमेल और मेल को मिला के जो टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट है कोचिंग सेंटर are में एम स्कूल से वो कितने हैं आपके पास, 102। तो आपको पता है कि 102 जो है वो टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट है स्कूल एम से कोचिंग are में, जिसमें से कोचिंग are में स्कूल एम से 21 गर्ल्स है। तो नंबर ऑफ मेल जो है वो आपके पास कितना आ जाएगा, 81 आ जाएगा। अच्छा क्वेश्चन है। क्वेश्चन में आपको बोला है ना, school a survey is taken on sports loving children as given in the following table. Any student who loves one sport is understood to dislike the other sport. मतलब एक स्टूडेंट जो है वो एक ही स्पोर्ट को पसंद करता है, या फिर वो क्रिकेट को पसंद करेगा या तो फिर वो सॉकर को पसंद करेगा। मतलब ये नहीं होगा कि वो क्रिकेट को भी पसंद कर रहा है, वो सॉकर को भी पसंद कर रहा है। मतलब इस लाइन का मतलब है क्या, इस लाइन का मतलब ये है कि क्रिकेट वाले बॉयज और सॉकर वाले बॉयज को अगर मैं जोड़ दूं और अगर मैं इनका टोटल कर दूं तो मेरे पास जो 980 वैल्यू आ रही है ये टोटल नंबर ऑफ बॉयज आ जाएंगे। मतलब ये बॉयज 542 अलग है, ये 438 अलग है। मतलब ऐसा नहीं है इसमें कि जो क्रिकेट को पसंद कर रहा है वो सॉकर को भी पसंद करेगा, ऐसा नहीं है। जो क्रिकेट को पसंद कर रहा है वो सिर्फ क्रिकेट को ही पसंद करेगा, जो सॉकर को पसंद कर रहा है वो सिर्फ सॉकर को ही पसंद करेगा। इसका मतलब ये हुआ क्या कि वो नंबर ऑफ बॉयज आपको डिफाइन करा रहा है या नंबर ऑफ गर्ल्स आपको डिफाइन करवाएगा क्या कि नंबर ऑफ बॉयज जो है वो दोनों स्पोर्ट के पसंद करने वाले बॉयज को अगर मैं जोड़ूं तो नंबर ऑफ टोटल बॉयज जो है वो आपके पास कितना आ जाएगा, 980। ये कहना चाह रहा था वो कि एक बॉय एक ही स्पोर्ट लाइक करेगा, मतलब टोटल नंबर ऑफ बॉयज अगर आपको पता करने हैं तो आप दोनों को ऐड कर दो तो आपके पास 980 वैल्यू आ जाएगी। ये टोटल नंबर ऑफ बॉयज हो गए। टोटल नंबर ऑफ गर्ल्स निकालनी है तो इन दोनों को ऐड कर दो, इसकी वैल्यू आपके पास कितनी हो जाएगी 730। अब आपको बोला है what is the difference between the number of boys and number of girls in the school, तो कितना है डिफरेंस, तो आपने देखा दोनों का डिफरेंस कितना आ जाएगा, 250 आ जाएगा, ठीक है ना। अब ये वाला क्वेश्चन है, ये वाला क्वेश्चन आप खुद करना, आपको ये चीज़ समझ आ गई होगी। क्या आपको समझ आ गया होगा कि बार का मतलब क्या है, कि वो लिख रहा है कि बार का मतलब जितनों के ऊपर बार होता है मतलब वो ब्रैकेट में है, ठीक है ना। तो इसकी वैल्यू तो वैसे ही आपने देखा 2/3 यहाँ भी, 2/3 यहाँ भी, तो 12 में से 9 घटा दो, 3 सही 2/3 आ जाएगा आपके पास, ठीक है। तो ये आप कर लेना, बहुत मैंने करा दिए सिंप्लीफिकेशन के क्वेश्चन ना। आपको बोला डायमीटर दे दिया आपको सॉलिड हेमिस्फीयर का, डायमीटर आपको गिवन है तो रेडियस कितनी हो जाएगी 7 सेंटीमीटर। आपको टोटल सरफेस एरिया बताना है किसका, सॉलिड हेमिस्फीयर का। तो टोटल सरफेस एरिया क्या होता है 3 पाई are square, तो 66 इंटू 7 हो जाएगा। 66 इंटू 7 की वैल्यू कितनी है 462 सेंटीमीटर स्क्वायर। क्वेश्चन में बोला है A and B working separately can do a piece of work in 21 and 24 days respectively, alternate day पे काम कर रहे हैं। A beginning the work it would be completed in, काम बताना कितने दिन में। ये क्वेश्चन भी आप खुद करना, इससे पहले इसी वीडियो में क्वेश्चन हो चुका है और इससे पिछली वीडियो में भी ये क्वेश्चन हो चुका है, ठीक है, अल्टरनेट डेज वाला। तो ये आप कर लेना, आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी। क्वेश्चन में बोला थर्ड प्रोपोर्शन बताओ, ये दो नंबर है, आपने माना पहला number A second number B, तो आपको पता है थर्ड प्रोपोर्शन अगर आपको निकालना हो तो सेकंड नंबर का स्क्वायर करते हैं, उसको डिवाइड करते हैं पहले नंबर से, ठीक है। जब भी आपको थर्ड प्रोपोर्शन निकालना होता है तो सेकंड नंबर का स्क्वायर करके डिवाइड कर देते हैं फर्स्ट नंबर से। तो 27 इंटू 27 और 81, 81 क्या होता है 9 इंटू 9, तो ये 3 पे गया, ये भी 3 पे, तो 3 इंटू 3 कितना हो जाएगा 9। मार्क प्राइस गिवन है, आपको बोला कि उसको ऑफर किया जा रहा है कितने पे, 2448 पे, दो डिस्काउंट देने के बाद। पहला डिस्काउंट जो है 10% है, आपको बताना है सेकंड डिस्काउंट। देखो दो तरीके हैं कैसे, आपने देखा मार्क प्राइस कितना 3200 और ऑफर कितने पे किया जा रहा है 2448, मतलब सेलिंग प्राइस जो है वो कितना आ रहा है 2448। तो आपने देखा डिस्काउंट कितने का हो गया, तो आपने देखा मार्क प्राइस अगर इतना है 3200, सेलिंग प्राइस है 2448, तो डिस्काउंट कितने का हुआ 752 का। और अगर आपको डिस्काउंट परसेंटेज निकालना है, कैसे निकालता है, डिस्काउंट बाय मार्क प्राइस, क्योंकि डिस्काउंट जो है वो मार्क प्राइस पे निकाला जाता है, तो discount by mark price into 100%। आपको पता है ना कि जब भी किसी चीज़ का परसेंटेज निकालना होता है तो न्यूमरेटर में वो होता है जिसकी बात हो रही है। अब डिस्काउंट का परसेंटेज निकालना है तो न्यूमरेटर में क्या आएगा डिस्काउंट, डिनोमिनेटर में क्या आएगा जिस पे डिस्काउंट निकाला जाता है, यानी कि जिस पे न्यूमरेटर निकाला जाता है। तो डिस्काउंट जो है निकाला किस पे जाता है, मार्क प्राइस पे निकाला जाता है।
काट दो। तो आपने देखा इसको सॉल्व करके आपकी वैल्यू कितनी आ जाएगी, 23.5%। ठीक है, तो आपने देखा एक डिस्काउंट कितने का, 10% का, दूसरा डिस्काउंट कितने का दिया होगा तब जाके जो सिंगल इक्विवेलेंट डिस्काउंट की वैल्यू है वो आपके पास कितनी है, 23.5%। मतलब दोनों डिस्काउंट को मिला के जो टोटल डिस्काउंट हुआ है वो कितना है, 23.5%। तो आपको पता है सिंगल इक्विवेलेंट डिस्काउंट की वैल्यू कितनी होती है, अगर एक बार x percent discount दूसरी बार y percent discount दिया जाए तो x plus y plus minus x y by 100। तो आपने देखा 10 को अगर मैं 10 से सॉल्व करूंगा तो 19% डिस्काउंट आएगा, मतलब ये ऑप्शन गलत। फिर 10 को अगर मैं 13 के साथ सॉल्व करूंगा तो 10 प्लस 13 माइनस 1.3, तो 23 में से 1.3 घटाऊंगा तो 23.5 तो आएगा नहीं, 13 ऑप्शन भी गलत। फिर 18 अगर मैं करूंगा तो 10 प्लस 18 माइनस 1.8, तो ये 26-24 के आसपास आ गया। तो 15 के साथ सॉल्व कर लो, आपने देखा 10 प्लस 15 माइनस 10 इंटू 15 बाई 100, तो ये कितना हो गया 25 माइनस 1.5, तो 25 में 1.5 गया कितना, 23.5%। तो सिंगल इक्विवेलेंट जो वैल्यू आ गई आपके पास वो कितनी आ गई, 23.5। तो मतलब दूसरा डिस्काउंट जो है वो 15% का रहा होगा। या फिर मार्क प्राइस 3200, पहला डिस्काउंट कितना दिया 10%, तो मार्क प्राइस की खुद की वैल्यू 100%, जिस पे 10% की छूट दे दी तो वैल्यू कितनी बची 90%। दूसरा डिस्काउंट आपने मान लिया कि 100 माइनस D2 by 100, ठीक है। आपको पता है ना फॉर्मूला क्या होता है, आपको पता है फॉर्मूला क्या होता है, मार्क प्राइस ये जो है सेलिंग प्राइस के इक्वल आ जाएगा। फॉर्मूला जो होता है वो क्या होता है, मार्क प्राइस 100 माइनस पहला डिस्काउंट बाई 100, 100 माइनस दूसरा डिस्काउंट बाई 100, और जितने मर्जी आगे डिस्काउंट दिए हो ये सेलिंग प्राइस के इक्वल होता है, ठीक है। जितने भी आगे डिस्काउंट दिए होंगे वो ऐसे ही फॉर्म में लिखे जाएंगे, into 100 minus D3 by 100 into 100 minus D4 by 100, ठीक है ना। तो ऐसे ही हम करते हैं क्या कि मार्क प्राइस जब मैं आपको बोलता हूँ 3200 है तो इसकी खुद की वैल्यू 100%, जिसमें से 10% हमने माइनस किया तो 100 में से 10 माइनस किया तो कितना बचा 90, तो 90% यानी कि 90 बाई 100, ऐसे बोलता हूँ मैं, तो इसका यही मतलब होता है। अब ये वाला नंबर है 2x3, इस नंबर को डिविजिबल होना है किससे, 3 से। तो आपको पता है 3 का डिविजिबिलिटी रूल क्या होता है कि sum of digit of a number must be divisible by 3। तो 5 प्लस x, x की वैल्यू मैं क्या रखूँ, आपको बोला है consider the maximum value of x, तो x की वैल्यू क्या पॉसिबल है। अब आप हाईएस्ट सिंगल डिजिट नंबर लिखो 9, 9 प्लस 5 14, मतलब x की वैल्यू 9 नहीं हो सकती। 8 प्लस 5 13, 8 भी वैल्यू नहीं हो सकती। 7 प्लस 5 12, 7 वैल्यू हो सकती है, ठीक है। 7 और 5 12, 12 को 3 से डिवाइड किया जा सकता है, तो मैक्सिमम वैल्यू जो है x की कितनी है 7। तो आपको बताना है कि x square plus x की वैल्यू यानी 7 का स्क्वायर प्लस 7 यानी कि 49 प्लस 7 कितना 56। अभी वाला क्वेश्चन है, आपको बोला इन एन इलेक्शन, एक इलेक्शन है दो कैंडिडेट के बीच में, 10% of the voters didn't cast their vote, मतलब 10% वोटर ने वोट ही नहीं कास्ट किया।
And 5% of the votes polled were found invalid. मतलब 5% जो वोट पड़े वो इनवैलिड वोट डले। The successful candidate got 55% of the valid votes and won by a majority of 1710 votes. How many votes were enrolled? देखो ये क्वेश्चन कैसे करेंगे। आपने देखा एक इलेक्शन है दो कैंडिडेट्स के बीच में, जिसमें आपने देखा कि 10% जो वोटर्स हैं उन्होंने अपना वोट ही नहीं कास्ट किया। तो आपने मान लिया कि जितने नंबर ऑफ वोटर्स थे, मतलब टोटल नंबर ऑफ वोटर्स आपने 100% मान लिए, जिसमें से 10% वोटर्स ने तो वोट ही नहीं डाला। तो वोट कितनों ने डाला? 90%। मतलब जितने वोट्स एनरोल हुए थे, ठीक है, जितने वोट्स एनरोल हुए थे, मतलब जितने वोट्स की सूची बनी थी, उनमें से 10% वोटर्स ने वोट ही नहीं डाला। तो आपने मान लिया कि टोटल जो सूची बनी थी जितने वोटर्स की, आपने मान लिया कि उनकी वैल्यू जो है 100% है, जिसमें से 10% ने वोट नहीं डाला, तो 90% लोगों ने वोट डाला। मतलब ये वो वाले लोग हैं जिन्होंने वोट डाला, ठीक है। अब इन 90% में से, इस 90% में से क्या हुआ है कि 5% वोट तो है इनवैलिड, ठीक है। तो आपने देखा 90% की खुद की वैल्यू 100% हो जाएगी, जिसमें से 5% वोट जो है इनवैलिड हो गए, तो 95% वोट कितने हो जाएंगे? वैलिड हो जाएंगे, ठीक है ना। आपने देखा 100% हो जाएगी इस 90% की वैल्यू, मतलब 90% क्या, जिन लोगों ने वोट डाला वो अपने आप पे 100%, जिसमें से 5% वोट जो है वो इनवैलिड है, तो 95% वोट वैलिड होंगे। तो आपने देखा कि 90% का 95%, अब ये जो है वैलिड वोट्स डले हुए हैं, मतलब ये जो है वैलिड वोट्स की वैल्यू है, ठीक है। इसमें आपको बोला गया था कि सक्सेसफुल कैंडिडेट को 55% वोट मिला है, मतलब इन वोट्स में से जो ये वोट्स हैं, इन वोट्स में से सक्सेसफुल कैंडिडेट को 55% वोट मिले और अनसक्सेसफुल को कितने मिले होंगे? 45%। आपने देखा कि ये जो वैलिड वोट्स डले हैं ये अपने आप में 100%, जिसमें से 55% वोट जो है सक्सेसफुल कैंडिडेट को डल गए, तो जो हारा कैंडिडेट, जो लूजिंग कैंडिडेट है, उसको कितने वोट डले होंगे? 100 में से 55 गया, कितना? 45, मतलब 45% वोट किसको डले होंगे? जो हारा। क्वेश्चन में आपको बोला है कि सक्सेसफुल कैंडिडेट जो है वो कितने की मेजोरिटी से जीता है। आपने देखा क्वेश्चन में बोला है कि आपको सक्सेसफुल कैंडिडेट जो है 1710 वोट की मेजोरिटी से जीता है। तो आपने देखा परसेंटेज में कितनी मेजोरिटी से जीता है। आपने देखा सक्सेसफुल कैंडिडेट को कितने मिले? 55%, लूजिंग कैंडिडेट को कितने मिले? 45%। इन दोनों का डिफरेंस कितना आ जाएगा? आपने देखा इन दोनों का डिफरेंस कितना आ जाएगा? 10%। किसका 10%? आपने देखा 90% के 95% के 10%, ठीक है। अगर मैं बात करूं कि सक्सेसफुल कैंडिडेट कितनी मेजोरिटी से जीता है, आपने देखा कि अगर परसेंटेज में बात करें तो 90% वोट जो है वैलिड वोट डले, जिसमें से सॉरी 90% लोगों ने वोट डाला, जिसमें से 5% इनवैलिड हो गए, तो 95% वैलिड हो गए। मतलब 90% का 95% वैलिड वोट है, जिसमें से 55% जो है सक्सेसफुल कैंडिडेट को मिले, तो हारने वाले कैंडिडेट को कितने मिले, लूजिंग कैंडिडेट को कितने मिले, 45%। तो दोनों का डिफरेंस कितना आ गया, उसको 55 मिले, उसको 45 मिले, तो दोनों का डिफरेंस कितना, 10%। मतलब 90% के 95% के 10% की जो वैल्यू है वो आपके पास कितने गिवन है, इतनी। ठीक है, मतलब मेजोरिटी का क्या मतलब हुआ कि सक्सेसफुल कैंडिडेट को जितने वोट मिले उसमें से लूजिंग कैंडिडेट के वोट अगर मैं माइनस करता हूं तो मेरे पास वैल्यू आती है किसकी, मेजोरिटी की, कि वो इतने वोटों से जीता। ठीक है, तो आपने देखा 1% की वैल्यू कितनी हो जाएगी, सॉल्व कर लो। आपने देखा 1710 और ये तो 10 पे गया डायरेक्ट। ठीक है, तो आपने देखा कि 1710 और यहाँ पे आपका आ जाएगा 1000 और 95 आ जाएगा इंटू 90 आ जाएगा। ठीक है, तो आपने देखा कि ये गया और फिर ये जो है इसको 19 पे काटेगा 190। ठीक है, और ये 19 जो है इसको 5 पे काटेगा, तो 2 पे काट रहे हैं तो एग्जैक्ट, तो 1% की वैल्यू कितनी हो गई, 200 हो गई, 2 इंटू 100, तो 100% यानी कि टोटल नंबर ऑफ वोट जो एनरोल हुए थे, मतलब जो सूची बनी थी टोटल नंबर ऑफ वोटर की, उसकी वैल्यू निकालने के लिए आपको किसकी वैल्यू निकालनी पड़ेगी, 100%। तो 100% की वैल्यू कितनी हो जाएगी आपके पास, 20,000, मतलब 20,000 वोट जो है वो एनरोल हुए थे। ठीक है, तो आसान क्वेश्चन है, ज़्यादा कुछ मुश्किल है नहीं इसमें, बस आगे आगे सॉल्व करते जाना, आपका क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। क्वेश्चन में बोला है कि 15 आइडेंटिकल सॉलिड स्फेरिकल बॉल जिसकी रेडियस इतनी है उनको मेल्ट किया गया to form a single sphere, मतलब 15 आइडेंटिकल बॉल्स को मिला के एक सिंगल स्फीयर बनाया गया। मतलब सारी बॉल्स जो हैं, 15 जो आइडेंटिकल बॉल्स हैं स्फीयर की शेप में है, उन सबको मेल्ट किया गया और एक बड़ा सिंगल स्फीयर बनाया गया। इस प्रोसेस में क्या हुआ कि 35% जो मास है वो वेस्ट हो गया। आपको बताना है कि सिंगल स्फीयर का जो रेडियस है वो कितना हो जाएगा जो सिंगल स्फीयर बना है। ठीक है, तो आपने देखा पहली बात तो कि एक बॉल है, एक स्फेरिकल बॉल है जिसकी रेडियस जो है वो कितनी है, 5 सेंटीमीटर। मैंने आपको बताया था जब भी एक शेप से दूसरी शेप में ढालेंगे या एक शेप से दूसरी शेप में कन्वर्ट करेंगे, चाहे वो मेल्ट करके चाहे वो किसी भी तरीके से, तो आपको पता है कि वॉल्यूम हमको इक्वल रखना पड़ता है। तो आपने देखा कि स्फेरिकल बॉल है, मतलब एक बॉल है जिसकी शेप जो है वो स्फीयर जैसी है। तो आपको पता है स्फीयर की शेप है अगर, तो स्फीयर का वॉल्यूम का फॉर्मूला क्या होता है, 4/3 पाई are cube. Radius कितना, 5, तो 5 इंटू 5 इंटू 5। अब ऐसी ऐसी 15 बॉल्स हैं, तो एक स्फेरिकल बॉल का वॉल्यूम कितना, इतना, तो 15 स्फेरिकल बॉल का वॉल्यूम कितना हो जाएगा, इतना हो जाएगा। फिर क्या हुआ कि 35% मास जो है वो वेस्ट हो गया, मतलब इसकी खुद की वैल्यू 100%, जिसमें से 35% जो है वो वेस्ट हो चुका है, तो बचा कितना अपने पास, 100% में से 35% गए तो आपने देखा 65% बचा। मतलब ये जो 15 आइडेंटिकल सॉलिड स्फेरिकल बॉल्स है, इसका जो वॉल्यूम है उसका 65% जो है यूज हुआ है, क्योंकि 35% तो वेस्ट हो गया। और इससे सबको मिला के मतलब ये सारा वॉल्यूम जो है वो क्या कर रहा है, एक सिंगल स्फीयर बना रहा है, ठीक है। तो आपने देखा सिंगल स्फीयर का वॉल्यूम कितना हो जाएगा, 4/3 पाई बड़ा आर क्यूब कर दो यहाँ पे, ठीक है। तो आपने देखा 4/3 पाई से 4/3 पाई जाएगा पहले तो, ठीक है। उसके बाद आपने देखा कि ये गया 20 पे, ठीक है जी, ये गया 4 पे, और फिर आगे आगे तो ये सॉल्व होगा ही नहीं, ठीक है। तो यहाँ पे आपके पास आर क्यूब की वैल्यू कितनी आ गई, आपने देखा आर क्यूब की वैल्यू जो है वो 1281.75 आपके पास आ जाएगी, ठीक है। तो अब ऑप्शन से क्वेश्चन चेक कर लो। तो आपने देखा ऑप्शन में क्या है, एक ऑप्शन में आपको 12 गिवन है, एक ऑप्शन में 16 गिवन है, एक ऑप्शन में 10 है, एक ऑप्शन में 34 रेडियस गिवन है। देखो आपको पता है कि 1218 जो है, यानी कि 1218 जो है वो 1000 से 1331 के बीच में लाई करता है। आपको पता है ये होता है 10 का क्यूब, ये होता है 11 का क्यूब, ठीक है। तो 10 क्यूब और 11 क्यूब के बीच की वैल्यू है, ठीक है। तो 10 और 11 के बीच की वैल्यू आएगी जो रेडियस आपके पास आएगी, और एक ही ऑप्शन ऐसा गिवन है। तो आपने देखा 10 से 11 के बीच में कौन सा ऑप्शन गिवन है, ये वाला। तो इसका आंसर जो है 10.68 सेंटीमीटर हो जाएगा आपका, ठीक है। अब ये वाला क्वेश्चन है, आप लोग खुद से कर लेना। ऐसा क्वेश्चन पहले मैं करा चुका हूँ। x minus 1 by x की वैल्यू गिवन थी, x cube plus 1 by x cube, x cube minus 1 by x cube की वैल्यू निकालनी थी। वो क्वेश्चन हम इसी वीडियो में कर चुके हैं, ठीक है। तो आपने देखा x plus 1 by x की वैल्यू अगर a होती है तो x cube plus 1 by x cube की जो वैल्यू होगी वो आपके पास कितनी हो जाएगी, a cube minus 3 है। अब a की वैल्यू 11/5 पुट कर देना, आपका आंसर आ जाएगा। क्वेश्चन में बोला है अगर the side of a square is 5 centimetre, अगर साइड डबल कर दी जाए तो एरिया जो है वो आपका कितना होगा। देखो एक चीज तो ये है, आपने देखा साइड कितनी है स्क्वायर की 5 सेंटीमीटर, तो एरिया कितना होगा, साइड का स्क्वायर यानी कि 5 का स्क्वायर कितना हो जाएगा 25। अब साइड हो जाए दो गुनी, साइड हो जाए दो गुनी यानी कि साइड हो जाए 10 सेंटीमीटर, तो एरिया कितना हो जाएगा आपके पास 10 का स्क्वायर यानी कि 100। तो अब एरिया कितना टाइम हो गया, आपने देखा 4 पे गए यानी कि 4 टाइम्स हो गया। एक तरीका यह है। दूसरा तरीका क्या है कि आपने देखा रेडियस जो है वो दो गुनी हो गई, रेडियस जो है दो गुनी होगी, मतलब इनिशियल और फाइनल रेडियस जो है उसका रेशियो कितना हो जाएगा 1:2। तो आपको पता है एरिया जो होता है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, सॉरी रेडियस नहीं है साइड है स्क्वायर की, ठीक है, रेडियस नहीं है साइड है, मैंने गलत बोला।
आज थोड़ा दिन भर वीडियो बना रहा हूँ तो उसमें थोड़ा सा दिक्कत आ रही है, ठीक है। तो आपने देखा साइड का जो रेशो है, मतलब आपको बोला कि साइड अगर डबल कर दी जाए तो आपने देखा इनिशियल साइड और फाइनल साइड का जो रेशो है वो कितना हो जाएगा 1:2। मतलब साइड अगर पहले 1 थी तो अगर साइड को 2 गुना कर दिया गया तो फाइनल जो साइड है वो आपके पास कितनी हो जाएगी, 2। तो एरिया जो होता है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू साइड का स्क्वायर होगा। मतलब एरिया कितना हो जाएगा, अगर साइड 1:2 है तो एरिया कितना हो जाएगा, 1 का स्क्वायर और 2 का स्क्वायर, ठीक है। तो आपने देखा कितना आ गया 1:4। तो आपने देखा कि अगर साइड को हम 2 गुना करें तो एरिया जो है वो 4 गुना हो जाएगा। क्वेश्चन में बोला है कि एक बस है जो मुंबई से दिल्ली जा रही है और जिसने 60% जर्नी जो है वो 60 किलोमीटर पर आवर की स्पीड पे ट्रेवल किया और 70% जर्नी जो सॉरी 60% जो जर्नी है वो 60 किलोमीटर पर आवर की स्पीड पे ट्रेवल की है और बाकी की जो जर्नी बची उसकी वो उसने 70 किलोमीटर पर आवर की स्पीड पे ट्रेवल किया। आपको एवरेज स्पीड बतानी है एंटायर जर्नी की। देखो आपने देखा मुंबई से दिल्ली जा रही है 60% डिस्टेंस, ठीक है। तो आपको पता है क्या कि 60% डिस्टेंस अगर उसने पहले ट्रेवल कर लिया, आप मान लीजिए कि कहीं यहाँ पे 60% डिस्टेंस ट्रेवल हो गया होगा, मतलब यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस कितना हो गया 60%। मुंबई और दिल्ली का टोटल मिला के डिस्टेंस कितना होगा, आपको पता है टोटल वैल्यू कितनी होती है 100%, जिसमें से 60% टैग कर लिया तो रिमेनिंग कितना बचा 40%। अब इस 60% पे उसने कितने की स्पीड यूज़ की, 60 किलोमीटर पर आवर की, और 40% पे कितनी, 70 किलोमीटर पर आवर की। एवरेज स्पीड निकाल लो। एवरेज स्पीड निकालने का फॉर्मूला क्या होता है, आपको पता है एवरेज स्पीड निकालने का फॉर्मूला क्या होता है, total distance travelled upon total time taken. तो आपने देखा टोटल डिस्टेंस कितना है, आपने देखा कि अगर मैं इसका रेशो मान लूँ, मान लीजिए, तो ये 3:2 डिस्टेंस है, मतलब टोटल डिस्टेंस कितना हो जाएगा। आपने मान लिया कि जहाँ पे 60% डिस्टेंस कंप्लीट हुआ, आपने मान लिया ME, तो M और E के बीच में जो डिस्टेंस है वो 3x है और E और D के बीच में जो डिस्टेंस है वो 2x है। तो टोटल डिस्टेंस ट्रेवल्ड कितना हो गया 3x plus 2x। और टाइम कितना लगा, आपने देखा 3x distance travel करने में कितना टाइम लगा। टाइम जो होता है वो क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन स्पीड। तो 3x distance travel करने में कितना टाइम लगा, 3x by 60, और 3x जो है डिस्टेंस है, स्पीड आ गई। फिर 2x distance travel करने में कितना टाइम लगा, आपने देखा टाइम का फॉर्मूला क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन स्पीड। डिस्टेंस कितना 2x, speed कितनी 70। तो आपने देखा पहले तो x common लेके x जाएगा, फिर आपने देखा न्यूमरेटर में आ गया 5 और ये हो गया आपके पास 1/20 और ये आपके पास हो गया 1/35। इनका अगर मैं LCM लूँ तो मेरी जो वैल्यू है वो कितनी आ जाएगी, इन दोनों का LCM कितना आएगा आपके पास 280 आ जाएगा, और 280 यहाँ पे 14 आ जाएगा और 35 दूनी 70, 4 8 आ जाएगा यहाँ पे।
ठीक है, तो 5 into 280 by 22, तो इसकी जो वैल्यू है वो नियर अबाउट आपकी आ जाएगी, ये गया पहले तो 11 पे और ये गया आपका कितने पे, 140 पे, तो 700 बाई 11, तो ये आपके पास हो जाएगा 63.63। ये आपकी एवरेज स्पीड आ गई, जो कि राउंड ऑफ में कितनी हो जाएगी, 64 किलोमीटर पर आवर। ठीक है, अब ये वाला क्वेश्चन है, क्वेश्चन में बोला है कि मैन्युफैक्चरर जो है एक आइटम जो है होलसेलर को बेचता है। ठीक है, तो क्या हुआ कि मैन्युफैक्चरर ने होलसेलर को बेचा, फिर होलसेलर ने रिटेलर को बेचा, रिटेलर ने कस्टमर को बेचा। ठीक है, तो आपको बोला है कि मैन्युफैक्चरर ने होलसेलर को बेचा कितने के प्रॉफिट पे, 11% के प्रॉफिट पे। तो मैन्युफैक्चरर ने होलसेलर को 11% के प्रॉफिट पे बेचा, फिर होलसेलर ने रिटेलर को 15% प्रॉफिट पे बेचा, फिर रिटेलर ने कस्टमर को कितने परसेंट के प्रॉफिट पे बेचा, 19% के प्रॉफिट पे बेचा। और आपको बोला भी गया है क्या कि रिटेलर ने कितने में बेचा है, रिटेलर का जो सेलिंग प्राइस आपको गिवन है, यानी कि जो कस्टमर का कॉस्ट प्राइस है वो कितना गिवन है आपको, 17,045 रुपये। ठीक है, आपको बताना है कॉस्ट प्राइस ऑफ मैन्युफैक्चरर। ठीक है, निकाल लो, देखो कैसे निकलेगा। आपने मान लिया cost price of manufacturer, cost price of manufacturer आपने मान लिया क्या कि कॉस्ट प्राइस ऑफ मैन्युफैक्चरर कितना, CPM। इसका मतलब क्या हुआ कि कॉस्ट प्राइस ऑफ मैन्युफैक्चरर। ठीक है, तो मैन्युफैक्चरर ने क्या किया था, मैन्युफैक्चरर ने 11% प्रॉफिट पे बेचा था, तो कॉस्ट प्राइस अगर उसका CPM हमने मान लिया तो सेलिंग प्राइस कितना हो जाएगा मैन्युफैक्चरर का। आपने देखा कि कॉस्ट प्राइस की अपनी वैल्यू 100%, जिसपे 11% का प्रॉफिट कमाया, तो सेलिंग प्राइस कितना हो जाएगा, कॉस्ट प्राइस का 111%। ठीक है, अब ये क्या आ गया आपके पास, ये आ गया आपके पास सेलिंग प्राइस ऑफ मैन्युफैक्चरर, या फिर ऐसा बोल सकते हैं क्या कि ये कॉस्ट प्राइस ऑफ होलसेलर है। ठीक है, अब होलसेलर ने क्या किया, 15% का प्रॉफिट कमा लिया। अब ये जो है ये कॉस्ट प्राइस ऑफ होलसेलर है, और अगर कॉस्ट प्राइस ऑफ होलसेलर आपको पता है तो सेलिंग प्राइस ऑफ होलसेलर अगर आपको निकालना है तो आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे 15% प्रॉफिट और जोड़ दो। अब आपने देखा कि ये जो है आपका कॉस्ट प्राइस ऑफ होलसेलर, इसकी वैल्यू 100%, इस पे 15% का प्रॉफिट कमाया तो 100% प्लस 15% कितना हो जाएगा, 115%। तो आपका सेलिंग प्राइस जो है होलसेलर का वो कितना आ गया, CPM into 111/100 into 115/100। अब ये जो है आपके पास क्या आ गया, कॉस्ट प्राइस ऑफ रिटेलर, या फिर ऐसा बोल सकते हैं सेलिंग प्राइस ऑफ होलसेलर। और ये जो था आपके पास सेलिंग प्राइस ऑफ मैन्युफैक्चरर था, या फिर ऐसा बोल सकते हैं कि कॉस्ट प्राइस ऑफ होलसेलर था। अब रिटेलर ने क्या किया कि रिटेलर को जो ये कॉस्ट प्राइस पड़ा उसके बाद रिटेलर ने इस पर 19% का प्रॉफिट कमा लिया।
ठीक है, तो फाइनली अब जो कस्टमर का कॉस्ट प्राइस है, या फिर ऐसा बोल सकते हैं कि सेलिंग प्राइस जो रिटेलर का है वो कितना है आपके पास, 17,045। ठीक है, ये क्वेश्चन था सारा। अब इसको सॉल्व कर लीजिए। तो आपने देखा कि अब ये कितने पे जा सकता है, 115, तो ये पहले 23 पे काट दो, इसको 20 पे काट दो, तो कॉस्ट प्राइस ऑफ मैन्युफैक्चरर जो है वो आपके पास कितना आ जाएगा। इसको सॉल्व करोगे ना जब आप, तो इसकी जो वैल्यू है आपके पास आ जाएगी। वैसे ना आप इसको रेशो में भी सॉल्व कर सकते थे कि 100 रेशो 111, फिर 100 रेशो 115 आप बनाते, फिर 100 रेशो 119 बनाते, तीनों रेशो को मल्टीप्लाई करते, फाइनल वैल्यू आपको पता थी। ठीक है, ये वाली फाइनल वैल्यू आपको पता थी और आपके पास क्या आ जाता, कॉस्ट प्राइस ऑफ मैन्युफैक्चरर आपके पास आ जाता। ठीक है, तो इसको जब आप सॉल्व करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर कि 11,220.93 आएगा। ठीक है, तो इसके नियर अबाउट जो है वो क्या है, 11,220, एक ही ऑप्शन ऐसा अवेलेबल है, तो आप इसको टिक कर देंगे। ठीक है ना, थोड़ा कैलकुलेटिव है और क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा आपका। क्वेश्चन बोला है कि एग्जामिनेशन है, एवरेज मार्क्स जो है 60 गर्ल्स के आपको 15 गिवन है, एवरेज मार्क्स ऑफ 40 बॉयज के आपको कितने गिवन है, 30। आपको पूरे ग्रुप के एवरेज मार्क्स बताने हैं जिसमें बॉयज और गर्ल्स दोनों हो। ठीक है, तो ये क्वेश्चन पहले भी हो चुका है, आपने देखा बॉयज के एवरेज मार्क्स कितने 15, गर्ल्स के एवरेज मार्क्स कितने 30। अब वैल्यू जो है स्टूडेंट्स के एवरेज मार्क्स, आपको पूरे ग्रुप के एवरेज मार्क्स अगर आपको निकालने हैं जिसमें बॉयज और गर्ल्स दोनों हैं, तो आपको पता है वैल्यू जो है 15 से 30 के बीच में होगी, तो ना तो 60 वैल्यू हो सकती ना 15 वैल्यू हो सकती। क्यों नहीं हो सकती? क्योंकि 15 से 30 के बीच में वैल्यू होनी चाहिए, 15 और 30 भी वैल्यू नहीं हो सकती। ठीक है ना, अब आपने देखा गर्ल्स कितनी थी, आपने देखा ये गर्ल्स का एवरेज मार्क्स, ये बॉयज़ के एवरेज मार्क्स, तो गर्ल्स के नीचे गर्ल्स आ जाएगा। टोटल नंबर ऑफ गर्ल्स कितनी है 60, टोटल नंबर ऑफ बॉयज़ कितने हैं 40, इनका रेशो बना लो कितना है 3:2। ठीक है, तो आपने देखा गर्ल्स और बॉयज़ के एवरेज मार्क्स का डिफरेंस कितना है 15, 15 को डिवाइड कर दो 3:2 में, तो 3 और 2 का जोड़ कितना 5, 5 की वैल्यू 15, 1 की वैल्यू कितनी आ गई आपके पास 3, तो 2 की वैल्यू कितनी आ जाएगी 6, तो 2 की वैल्यू आ गई 6। 15 से वैल्यू बड़ी होगी, 30 से वैल्यू छोटी होगी, तो 15 से 6 बड़ी है वैल्यू, मतलब 15 में 6 जोड़ा तो 21, यानी कि दोनों का डिफरेंस कितना आ जाएगा 6। या फिर 3 की वैल्यू 9 आती तो 30 में से आप 9 घटाते तब भी आपका 21 आ जाता। 9 क्यों घटाया? क्योंकि 30 से वैल्यू छोटी आनी है और 15 से वैल्यू जो है बड़ी आनी है। अब ये पूरे ग्रुप के एवरेज मार्क्स हो गए आपके पास। ठीक है ना, तो एलिगेशन सबसे आसान रहता है इसमें, वैसे तो बहुत सारे तरीकों से क्वेश्चन हो सकता है। देखो ये क्वेश्चन से कैसे सॉल्व होगा, आपको पता है कि x की पावर 4 प्लस y की power 4 plus x square y square के दो फैक्टर बनते हैं, क्या क्या, x square plus y square plus x y into x square plus y square minus x y. अब इस क्वेश्चन में क्या हुआ, इस क्वेश्चन में x की वैल्यू तो x ही रखी है, y की वैल्यू 1 कर दी। इसका मतलब क्या हुआ कि x की पावर 4 y की वैल्यू 1, 1 की पावर 4 1 ही होगा। तो इसके भी दो फैक्टर बनेंगे, क्या क्या, ठीक है। तो ये चीज़ मैं आपको कई बार करा चुका हूँ। तो आपने देखा कि आपका फॉर्मूला तैयार है क्या कि x की power 4 plus x square plus 1, इसकी जो दो फैक्टर बनते हैं वो क्या क्या बनते हैं, x square plus x plus 1, x square minus x plus 1। तो इसकी भी वैल्यू पता कितनी है, 65 है। इसकी भी पूरे की वैल्यू पता कितनी है, 585 है। आपको निकालनी है इसकी वैल्यू, तो निकाल लो। X square plus x plus 1 की जो वैल्यू होगी वो 585 बाई 65 होगी। तो ये लगभग जा रहा है आपका 9 पे, ठीक है ना, 650 से 65 कम है, ठीक है, 9 पे जा रहा है, तो 9 जो है आपका करेक्ट आंसर होगा। अब ये वाला क्वेश्चन आप लोग खुद से कर लेना, पिछली वीडियो में ये क्वेश्चन दो बार हो चुका है। सबसे पहला क्वेश्चन भी था ये, ठीक है, Shift 1 में भी था ये 25 तारीख की, और 25 तारीख की ये Shift 3 में भी क्वेश्चन था, ठीक है। तो दो बार ये क्वेश्चन मैं आपको करा चुका हूँ, ये क्वेश्चन आप खुद से करना। क्वेश्चन में बोला है Ram is travelling at a speed of इतना, Shyam is travelling at a speed of इतना, उनका डिफरेंस बताना है स्पीड का। तो आपने देखा दोनों की स्पीड का डिफरेंस कितना, 90 में से 72 गया, कितना आएगा 18। अब आपको बोला है कि डिफरेंस जो है वो आपको मीटर पर सेकंड में बताना है। अब ये किलोमीटर पर आवर में, मीटर पर सेकंड में आप इसको चेंज कर दो तो 5/18 से आपको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। ये 18 से 18 गया तो 5 मीटर पर सेकंड जो है इनकी स्पीड का डिफरेंस आपके पास आ जाएगा, ठीक है ना। बजाय कि इसके आप 90 को मीटर पर सेकंड में चेंज करें किलोमीटर पर आवर को, फिर 72 को करें, आप दोनों का डिफरेंस ले ले पहले, फिर उसको चेंज करें, ठीक है ना। क्वेश्चन में बोला है tractor is sold after allowing 3 successive discount of 10%, 5% and 2%। आपको मार्क प्राइस गिवन है, आपको नेट सेलिंग प्राइस बताना है, ठीक है। तो आपको पता है मार्क प्राइस कितना है आपके पास, मार्क प्राइस है 4,88,000 रुपये, ठीक है। तो मार्क प्राइस अपने आप में 100%, जिसमें सबसे पहले जो डिस्काउंट दिया वो कितने का दिया, 10% का। तो आपने देखा 100% मार्क प्राइस की खुद की वैल्यू जिसमें से 10% की छूट दी जा चुकी है, तो वैल्यू बची कितना, 90%। मतलब 100% वैल्यू थी, 10% की छूट दे दी या वैल्यू 10% कम कर दी, तो वैल्यू बची कितनी, 90%। अब इतना मार्क प्राइस आपके पास बचा, मतलब पहला डिस्काउंट देने के बाद ये वैल्यू आ गई, ठीक है। अब पहला डिस्काउंट देने के बाद जो वैल्यू आई वो अपने आप में 100%, फिर उस पर 5% की छूट दे दी।
और फिर फाइनली जो है 2% की छूट दी हुई है, तो यहाँ पे आपके पास सेलिंग प्राइस आ जाएगा। ये सेम वही चीज़ है क्या कि mark price 100 minus D1 by 100, 100 minus D2 by 100, 100 minus D3 by 100, ठीक है, ऐसे चलता चला जाएगा। ये सेलिंग प्राइस की आपके पास वैल्यू होती है। अब इसको सॉल्व कर लीजिए। आपने देखा ये दो जीरो से ये दो जीरोज आ रही हैं, फिर इन दो जीरो से ये दो जीरो गई, तो अब आपको मल्टीप्लाई करना है किसको, सेलिंग प्राइस निकालने के लिए 488 को 9 से, फिर 95 से, फिर 98 से बाई 100 आप जब करोगे तो आपकी वैल्यू जो है वो कितनी आ जाएगी, आपकी वैल्यू आ जाएगी 4,08,895.2 आ जाएगी, 2 0, ठीक है। अब ये वाला क्वेश्चन आपको बोला ए की वैल्यू इतनी है, बी की वैल्यू इतनी है, सी की वैल्यू इतनी है। देखो आपको पता है एक चीज़ क्या, ये फॉर्मूला हमेशा ध्यान रखना कि a square plus b square plus c square minus a b minus b c minus c a की जो वैल्यू है वो किसका इक्वल हो जाएगी, हाफ ए माइनस बी का whole square, b minus c का whole square plus c minus a का होल स्क्वायर। ये हुआ कैसे, राइट हैंड साइड में जो चीज़ बनी है वो कैसे बनी है, आपने देखा लेफ्ट हैंड साइड में जो चीज़ लिखी है वो क्या लिखा है, square plus b square plus c square minus a b minus b c minus c a, ठीक है ना। तो आपने क्या किया, हाफ से डिवाइड कर दिया, मतलब 2 से डिवाइड कर दिया और 2 से फिर मल्टीप्लाई कर दिया पूरी इक्वेशन को। तो आपने देखा 2a square हो जाएगा, 2b square हो जाएगा, 2c square हो जाएगा, minus 2ab minus 2bc minus 2ca। फिर आपने देखा 2a square है और 2b square है, तो आपने देखा एक ए स्क्वायर ले लो, एक बी स्क्वायर ले लो, फिर माइनस 2ab ले लो, तो यहाँ से क्या बन गया आपके पास ए माइनस बी का whole square. Similarly b square और c square minus 2bc से बी माइनस सी का होल स्क्वायर, फिर सी और ए से सी माइनस ए का होल स्क्वायर, आपका ऐसे ही बन जाएगा। ये पूरा ध्यान रखना कि ये डेरिवेशन इसकी ऐसे होनी है, ठीक है, वो आप बना सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। अभी के लिए आप इतना याद रख लो क्या कि a square plus b square plus c square minus a b minus b c minus c a की जो वैल्यू होती है वो कितनी होती है, हाफ ब्रैकेट में ए माइनस बी का whole square plus b minus c का whole square plus c minus a का होल स्क्वायर, ठीक है। ये मैं क्यों लिख रहा हूँ, क्योंकि अगर मैं यहाँ पे ए की वैल्यू डालूँ 2022, बी की वैल्यू डालूँ 2021, सी की वैल्यू डालूँ 2020, तो क्वेश्चन को सॉल्व करना बहुत मुश्किल हो जाएगा। अब इससे बिल्कुल आसान है। तो आपने देखा a minus b, a minus b की वैल्यू कितनी है 1, तो यहाँ पे आपने देखा 1 का स्क्वायर, बी माइनस सी की वैल्यू कितनी है 1, 2021 में से अगर मैं 2020 घटाऊंगा तो कितना आएगा, 1 आएगा। फिर सी माइनस ए यानी कि 2020 में से अगर मैं 2022 घटाऊं तो माइनस 2 आएगा, माइनस 2 का स्क्वायर, तो आपने देखा हाफ 1 प्लस 1 प्लस 4 यानी कि 6/2 यानी कि कितना हो जाएगा, 3 आ जाएगा। 3 is the correct answer, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन, Question में बोला calculate the difference between the compound interest and simple interest on a sum of money at a rate of 8% for 3 years। तो डिफरेंस बताना। देखो मैं तो आपको सिंपल फॉर्मूला बता देता हूँ क्या, कि कंपाउंड इंटरेस्ट और सिंपल इंटरेस्ट के डिफरेंस का जो फॉर्मूला होता है 3 साल के लिए, पहले मैंने आपको इसी वीडियो में 2 साल के लिए भी बताया, ठीक है, अब मैं 3 साल के लिए आपको फॉर्मूला बता रहा हूँ। क्या फॉर्मूला होता है, CI minus SI, इसकी जो वैल्यू होती है वो P R by 100 का स्क्वायर इंटू 3 by 3 plus R by 100 इसका फॉर्मूला होता है, ठीक है ना। आप फॉर्मूले से करना चाहे फॉर्मूले से कर लो, ठीक है। प्रिंसिपल आपको पता है कितना है, 5000, ठीक है। रेट आपको पता है कितना है, 8/100 का होल स्क्वायर, ठीक है। अब ये तरीका इससे सॉल्व कर लो करना है तो, नहीं तो फिर अपना वही आ जाओ कंपाउंड इंटरेस्ट का टेबल बना लो, ठीक है। आपने देखा प्रिंसिपल कितना 5000, रेट कितना 8%, टाइम कितना 3 साल। तो 3 साल का आप सबसे पहले क्या करो, 3 साल का आप कंपाउंड इंटरेस्ट निकाल लो। तो आपने देखा 5000 का 8% कितना होगा, आपने देखा 5000 का 8% कितना होगा 400। पहले साल जो है प्रिंसिपल पे ब्याज आया कितना 400, दूसरे साल प्रिंसिपल पे ब्याज आया कितना 400, और फिर ये 400 का 8% कितना होगा 32 हो जाएगा। फिर तीसरे साल प्रिंसिपल पे ब्याज आया 400, फिर 400 400 800, 800 का 8% कितना होगा 64, फिर 32 का 8% आ जाएगा। 32 का 8% आपके पास कितना हो जाएगा 2.56, ठीक है ना। 32 का अगर आप 8% निकालोगे तो कितना हो जाएगा, 32 इंटू 8 कितना 256 बाई 100, तो ये कितना हो जाएगा 2.56, ठीक है ना। अब आपने देखा कि कंपाउंड इंटरेस्ट इतना आ गया, सिंपल इंटरेस्ट कितना आएगा आपको पता है। सिंपल इंटरेस्ट जो है वो हर साल सेम होता है और हर साल निकलता किस पे है, प्रिंसिपल पे। मतलब पहले साल भी सिंपल इंटरेस्ट 400 होगा, दूसरे साल भी, तीसरे साल भी। तो दोनों का डिफरेंस पूछा है, तो आपने देखा ये 400 400 400 1200 से 1200 तो ये गया, ठीक है ना। दोनों का डिफरेंस आपसे पूछा है, CI और SI का डिफरेंस जो है वो इतना आएगा। ध्यान रखना हमेशा जब भी आपको कोई भी क्वेश्चन दे उसमें CI और SI का डिफरेंस पूछे अगर, तो ध्यान रखना CI का आप टेबल बना के आप पहली लाइन जो होती है, मतलब ये जो पहली लाइन है यही काट दो ना, तो बचा हुआ जो भी आपका बनेगा यहाँ पे वो आपका CI और SI का डिफरेंस होगा। तो 96 में आपने 2.56 जोड़ा तो 98.56 जिसकी वैल्यू जो है वो 99 के इक्वल हो जाएगी। तो 99 है कंपाउंड इंटरेस्ट और सिंपल इंटरेस्ट का डिफरेंस 5000 रुपये पे 8% 3 साल के लिए। अब ये वाला क्वेश्चन है, दो पैरेलल कॉर्ड है, ठीक है, are drawn in a circle of diameter. Diameter अगर 10 सेंटीमीटर है तो रेडियस कितनी हो गई, 5 सेंटीमीटर हो गई, ठीक है ना। एक कॉर्ड की लेंथ आपको गिवन है कितनी, 8 सेंटीमीटर। आपने मान लिया ऊपर वाली कॉर्ड की लेंथ कितनी है आपके पास, 8 सेंटीमीटर है, और दोनों कॉर्ड के बीच में जो डिस्टेंस है वो कितना है, 6 सेंटीमीटर का है। तो अभी आपको ये नहीं गिवन कि एक ही साइड में कॉर्ड है या सेंटर के अपोजिट साइड में कॉर्ड है, तो हमने मान लिया कि सेंटर के अपोजिट साइड में कॉर्ड होगी, ठीक है, हमने अपने लिए मान लिया क्योंकि गिवन तो है नहीं।
ठीक है। तो आपने देखा कि डायमीटर कितना 10, तो रेडियस होगी 5, कॉर्ड की लेंथ कितनी हो गई 8 मीटर। तो आपने क्या किया, सेंटर से कॉर्ड पे परपेंडिकुलर डाल दिया, ठीक है। अब आपको पता है कि सेंटर से अगर मैं कॉर्ड पे परपेंडिकुलर डालूँ तो मिड पॉइंट पे डलेगा, तो मतलब ये दो ही इक्वल हिस्सों में डिवाइड होगी, मतलब इसकी भी लेंथ 4 हो गई, इसकी भी लेंथ 4 हो गई। अब आपने एक चीज़ देखी, क्या राइट एंगल ट्रायंगल है जिसमें हाइपोटेन्यूज जो है 5 है, बेस जो है 4 है, तो परपेंडिकुलर कितना होगा 3 सेंटीमीटर हो जाएगा, मतलब यहाँ से यहाँ की जो लेंथ है वो आपकी 3 हो गई। और दोनों कॉर्ड के बीच की जो लेंथ है वो कितनी है 6 सेंटीमीटर, तो यहाँ से यहाँ की लेंथ भी 3 हो जाएगी। अब आपने देखा सेंटर से ये भी 3 सेंटीमीटर की दूरी पे है कॉर्ड, ये भी 3 सेंटीमीटर की दूरी पे है, तो इसकी लेंथ भी कितनी हो जाएगी 8 सेंटीमीटर, क्योंकि दोनों सेंटर से सेम दूरी पे है, ठीक है। मतलब वो भी 3 सेंटीमीटर ऊपर है, ये 3 सेंटीमीटर नीचे है, और आपके पास यहाँ से सेम दूरी पे है, तो दोनों कॉर्ड की लेंथ इक्वल हो जाएगी। नहीं अगर आपको ये चीज़ समझ आई तो आपने देखा नीचे वाली लेंथ कितनी हो गई 3 हो गई, ठीक है। आपने क्या किया, सेंटर से दोबारा कॉर्ड पे परपेंडिकुलर डाला, ठीक है। आपको पता है ये रेडियस है, रेडियस की वैल्यू कितनी है 5 सेंटीमीटर, तो 5 अगर हाइपोटेन्यूज है, 3 अगर परपेंडिकुलर है, तो यहाँ से यहाँ की वैल्यू कितनी हो जाएगी 4 सेंटीमीटर, तो ये भी 4 सेंटीमीटर, 4 और 4 को जोड़ूंगा कितना हो जाएगा 8, ठीक है ना। परपेंडिकुलर जब गिरा तो कॉर्ड को दो इक्वल हिस्सों में डिवाइड करता है वो। 8 मीटर है, ठीक है, ये ध्यान देना, ये सेंटीमीटर में मैंने लिख दिया सारा कुछ, ये मीटर में है यूनिट, ठीक है ना, ये चीज़ एक बार देख लेना। ये तो आसान क्वेश्चन है, बहुत बार आ चुका है, है ना। अब tan 45 की वैल्यू कितनी है आपको पता है, tan 45 की वैल्यू 1 होती है, 3 इंटू 1 का स्क्वायर। अब cos 60 कितना होता है sin 30, तो 2 sin 30 minus 2 sin 30, ये तो आपस में कट ही गया, 0 हो जाएगा, ठीक है। तो वैल्यू कितनी हो गई आपके पास, वैल्यू आपके पास आ जाएगी 3, ठीक है ना। तो 3 प्लस 0 कितना हो जाएगा, 3 हो जाएगा। क्वेश्चन में बोला है कि अगर प्राइस जो है राइस का हम रेज कर दे 20% तो कंजप्शन में कितना रिडक्शन आएगा ताकि एक्सपेंडिचर जो है वो सेम रहे। देखो आपको एक चीज़ पता है कि एक्सपेंडिचर क्या होता है, प्राइस इनटू कंजप्शन, ठीक है। एक्सपेंडिचर का जो फॉर्मूला होता है वो क्या होता है, प्राइस इनटू कंजप्शन, मतलब मेरी कंजप्शन कितनी है 1 किलो, प्राइस जो है 1 किलो का 10 रुपये है, तो अगर मुझे एक्सपेंडिचर निकालना है तो मैंने क्या किया, प्राइस इनटू कंजप्शन, मतलब मैं 1 किलो खा रहा हूँ जिसकी कीमत मैं 10 रुपये अदा कर रहा हूँ, तो 10 इंटू 1 किलो, अगर मैं 2 किलो खाऊं तो 10 इंटू 2 किलो, तो मेरा एक्सपेंडिचर कितना आएगा, प्राइस इंटू कंजप्शन यानी कि 10 इंटू 2 यानी कि कितना 20, तो एक्सपेंडिचर कितना आ जाएगा 20 आ जाएगा। तो एक्सपेंडिचर का फॉर्मूला बनाने का तरीका क्या है, आप लोग खुद से भी बना सकते हैं कि एक्सपेंडिचर जो होगा प्राइस इंटू कंजप्शन कैसे हो सकता है कि प्राइस अगर किसी चीज़ का 10 रुपये किलो है और मैं 2 किलो कंज्यूम कर रहा हूँ तो 10 इंटू 2 कितना 20, वो मेरा एक्सपेंडिचर आ जाएगा, ठीक है ना। तो आपने देखा कि एक्सपेंडिचर तो सेम रहेगा, यानी एक्सपेंडिचर रहेगा कांस्टेंट। अगर एक्सपेंडिचर कांस्टेंट रहेगा तो प्राइस जो है वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू कंजप्शन हो जाएगा। क्वेश्चन में बोला है प्राइस जो है वो 20% राइज कर गया, यानी 20% इंक्रीज कर गया। मतलब अगर पहले था 100 तो बाद में कितना हो गया, 20% इंक्रीमेंट, यानी कि 120 हो गया। तो प्राइस का जो रेशियो है वो कितना हो गया, 5:6 हो गया। तो कंजप्शन का रेशियो कितना होगा, अब प्राइस जो है कंजप्शन के इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, मतलब उल्टा है। अगर प्राइस का रेशियो 5:6 है तो कंजप्शन का रेशियो कितना हो जाएगा, 6:5। मतलब इनिशियल जो कंजप्शन था वो कितना कंज्यूम कर रहा था, 6, फाइनली कितना कर रहा है, 5। किस वजह से, क्योंकि प्राइस जो है राइस का बढ़ चुका है। तो पहले 6 कंज्यूम कर रहा था, बाद में कर रहा है 5, तो कितना कंजप्शन रिड्यूस हो गया, एक कंजप्शन रिड्यूस हो गया। मतलब पहले 6 कंज्यूम कर रहा था, बाद में 5 कर रहा है, तो कितना रिड्यूस हो गया, 1। इनिशियली कितना कर रहा था, 6। ये कुछ नहीं है, ये final value minus initial value upon initial value into 100। अब आप बोलोगे कि सर 5 माइनस 6 यानी कि -1 आएगा, आपने 1 कैसे लिख दिया अगर final value minus initial value है। ये माइनस जो है यहाँ लगाने की ज़रूरत नहीं है। क्यों? क्योंकि आपको क्वेश्चन में ही बोला है क्या रिडक्शन हो रहा है। अगर इंक्रीमेंट होता तो यहाँ साइन ऑलरेडी प्लस का आता, ठीक है ना। तो ये चीज़ आप ध्यान देंगे। तो 16.6666% होता तो उसको राउंड ऑफ में 16.7% लिखेंगे। आपको बोला है which hill is the third highest, तो आपने देखा 9000 हाईएस्ट वैल्यू है, उसके बाद 8500, उसके बाद 8300 वैल्यू होगी, यानी कि H7। H7 जो है आपका करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन में बोला है which type of car constituted 30% of the all cars produced by the company during 2013। तो आपने देखा 2013 में जो टोटल कार प्रोड्यूस हुई है, तो आपने देखा टोटल की भी वैल्यू गिवन है कितनी, 70, ठीक है। 2013 में जो टोटल कार प्रोड्यूस हुई है उसकी वैल्यू गिवन है कितनी, 70। तो आपको बताना है 30%, 70 का 30% कौन से साल में या कौन सी कंपनी में, which type of car जो है कंस्टिट्यूट हो रही है 30% of all car produced by the company during 2013। मतलब आपने देखा 2013 में टोटल कार कितनी प्रोड्यूस हो रही है, 70। 70 का 30% आपको बताना है कौन सी टाइप ऑफ कार है, तो 70 का 30% आ जाएगा 21। तो 21 कौन सी टाइप की कार बन रही है, D1। तो D1 जो है आपका करेक्ट आंसर होगा। लास्ट क्वेश्चन इस वीडियो का, क्वेश्चन में बोला है कि पाई चार्ट आपको गिवन है, if the monthly income of the family 70,000, what is the monthly expenditure incurred by the family on house rent. तो हाउस रेंट पे वो कितना खर्च रहे हैं, आपने देखा इनकम कितनी 70,000, 70,000 का 14% वो किस पे खर्च रहे हैं, हाउस रेंट पे। तो 70,000 का 14% आपके पास कितना आ जाएगा, 9,800। तो 9,800 जो आपका करेक्ट आंसर होगा। वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, शेयर कर देना फ्रेंड रिलेटिव नोन जो भी आपका तैयारी कर रहा हो, कमेंट कर देना अपने प्रीशियस रिव्यू, फॉलो कर लेना। Thanks for watching this video. आप लोग खुश रहें, तैयारी करते रहें। Thank you.